नमस्कार, आप सबका स्वागत है let's crack UPSC CSE Hindi में। मैं Lalit Yadav आप सबका वेलकम करता हूं अपनी m laxmikant की इस एक बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज में। आज की क्लास में हम सेकंड चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। जी हाँ, कोई पार्ट नहीं आएगा, सेकंड चैप्टर को कंप्लीट खत्म करेंगे। तो चलिए, जो नए दोस्त हैं मेरे बारे में नहीं जानते, छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूं। मेरा नाम Lalit Yadav है और मैंने डबल एमए किया है लोक प्रशासन राजनीति विज्ञान से, गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूं। बीएड किया है, सीटेट क्वालिफाई है, एमफिल किया है, एमफिल में भी गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूं, यानी अपनी यूनिवर्सिटी में टॉपर रहा हूं। नेट क्वालिफाई है लोक प्रशासन राजनीति विज्ञान दोनों ही विषयों से, ठीक है। और बाकी अगर आपको मुझसे जुड़ना है, डिटेल में स्टडी करना है, अनअकैडमी की क्लासेस के नोटिफिकेशन चाहिए, अनअकैडमी के ऑफर्स के बारे में जानना है, Subscription लेना है, तो उसके लिए फ्री पीडीएफ चाहिए तो आप ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको फ्री पीडीएफ मिल जाएगी। ध्यान रखिएगा, ऑफिशियल जरूर लगाइएगा। पुराने वाला टेलीग्राम चैनल बंद हो गया है, आज भी बहुत सारे लोग पुराने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर रहे हैं, वो नहीं, नया ज्वाइन कीजिए, ऑफिशियल लगाइएगा लास्ट में, ठीक है। Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला ऑफिशियल। बाकी आप अगर डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो अनअकैडमी का Subscription ले सकते हैं। इंडिया के सारे टॉप educators यहाँ पर हैं। इस बार 333 रिजल्ट अनअकैडमी से हुए हैं, तो आप भी इनमें से एक हो सकते हैं। कोशिश कीजिएगा कि आइकॉनिक कोर्स लें, वो बेटर रहता है, बेस्ट रहता है, उससे सिलेक्शन भी ज्यादा है। और बाकी अगर आपको हमारी पर्सनल गाइडेंस चाहिए, फीस में डिस्काउंट चाहिए, तो डिस्काउंट और गाइडेंस के लिए कोड लगाना पड़ता है। ये रेफरल कोड याद कर लीजिएगा, L Y L I V E, इस कोड को अप्लाई कीजिए तो आपको फीस में डिस्काउंट भी मिलेगी और मिलेगा और मेरी one on one personal guidance भी मिलेगी। कहीं से भी कॉल आए, किधर से भी कॉल आए, उनको ये चीज क्लियर कर देना कि भाई इसी कोड से लेंगे, एल वाई लाइव कोड से लेंगे, बात करके ले लेना, ठीक है। तो आपको एग्जाम पास होने तक गाइड भी करेंगे, अच्छे से पढ़ाएंगे भी। कोड याद रखिए, जब भी ज्वाइन करें तो कोड टू सक्सेस बोलते हैं इसको, एल वाई लाइव, इसको अप्लाई करना, हर तरीके का डिस्काउंट मिलेगा। ईएमआई पर भी ले सकते हैं, मंथली बेसिस पर। अगर एक साथ पैसा नहीं देना चाहते, महीना महीना बहुत कम ईएमआई पे बिना ब्याज के, उसका प्रोसेस भी मैं करवा दूंगा, पूरी हेल्प कर दूंगा। एल वाई लाइव कोड याद रखना, कॉन्टेक्ट कर लेना मेरे से। ये मेरे कुछ एरियाज हैं जो मैं पढ़ाता हूं, और अभी 25 से 31 तारीख तक अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल पर एक भी क्लास नहीं होगी, स्पेशल क्लासेज होंगी। मैं भी स्पेशल क्लास ले रहा हूं, उसमें सारे टेस्ट कराऊंगा, पूरी polity के टेस्ट करवा रहा हूं, 1000 एमसीक्यू करवाने वाला हूं। आप वहां वहां पर वो टेस्ट सीरीज का मजा लेना कि जिस तरीके से प्रॉपर टेस्ट होता है वैसे। अभी 50% डिस्काउंट का ऑफर चला हुआ है, अगर आप L Y live code apply करेंगे तो आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। एल वाई एल आई वी ई, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए जी, तो चैप्टर को शुरू करते हैं, संविधान का निर्माण। और आप सबसे एक बार जोश पूछ लिया जाए, कैसा है जोश भाई? हाउस द जोश? आंसर आना चाहिए हाई सर।
आप लोगों की संख्या जो है धीरे धीरे कम होती चली जा रही है। आप लाइक शेयर नहीं करते क्लास को, लाइक शेयर क्या कीजिए, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए जो जरूरतमंद है। इससे अच्छी डिटेल्ड क्लासेस आपको नहीं मिलेंगी। आपको निपटाने वाली क्लासेस बहुत सारी मिल जाएंगी जिसमें यू बता दिया जाएगा लाइन पढ़ पढ़ कर ये ऐसे, ये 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 ये, लेकिन डिटेल से सारी चीजों को समझाते हुए समझाने वाली क्लासेस आपको यहीं पर मिलेंगी, केवल मेरी। आप तो इसलिए फायदा भी उसी से होना है क्योंकि सवाल भी वहीं से बनने हैं, थोड़ी सी डिटेल नॉलेज रखनी जरूरी है। तो शॉर्टकट में नहीं जाना, डिटेल में जाएंगे, हम भी यहां पर डिटेल में जाएंगे। और जो एक्स्ट्रा चीजें हैं उनको नहीं देखेंगे यहां पर, जो काम काम की चीजें हैं उन्हीं को पढ़ेंगे, ये ध्यान रखिएगा। बुक के अंदर बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें भी हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काम की नहीं है, तो मैं आपको केवल काम काम की चीजें कराऊंगा और जो यहां पर स्लाइड्स पे जो लाइन आएंगी वो आपका नोट्स हो जाएगा। क्लास के बाद पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। चलिए जी, तो ये पिक्चर देखिए, बहुत ही हिस्टोरिकल पिक्चर्स हैं ये। अब इन हिस्टोरिकल पिक्चर्स के रेफरेंस को देखते हैं। सबसे पहले इन इंसान को आप एक बार देखिए, इनका नाम शक्ल देख करके आपको अगर हो सकता है बहुत सारे लोगों ने अगर इतिहास पढ़ा हो तो इनकी पिक्चर देखी हो, नहीं देखी हो तो मैं आपको एक चीज समझा देता हूं। देखिए, पहले चैप्टर में हमने देखा था कि किस तरीके से भारतीयों को आजादी मिली, भारत ने आजादी प्राप्त की, कई सारे एक्ट बनाए। उस एक्ट के प्रोसेस में मैंने आपको दो वर्ल्ड वार का जिक्र किया था, प्रथम विश्व युद्ध और दूसरा विश्व युद्ध। पहले विश्व युद्ध के बाद भारतीय जो नेता थे उनको यह चीज का अंदाजा लग गया था कि लोकतंत्र में बड़ी ताकत है, अधिकारों में बड़ी ताकत है, एकजुट होकर के अपने देश का शासन चलाना वो सबसे बेहतर व्यवस्था होगी। तो इसके लिए वो तैयार थे कि अब जल्दी ही हमें आजादी चाहिए, और उस आजादी के संघर्ष के लिए भारत में सभी तरीके के, चाहे वो अहिंसा के रास्ते पर चलने वाले स्वतंत्रता सेनानी हो या चाहे अंग्रेजों को डराने धमकाने वाले हमारे स्वतंत्रता सेनानी हो, वो सभी लोगों ने मिल करके अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन को छेड़ा जारी रखा। और उस टाइम तक 1930 आते आते कांग्रेस ये चीज समझ चुकी थी कि भाई भविष्य में भारत को आजादी मिलने वाली है या जल्दी ही मिल जाएगी। तो अगर भारत को आजादी मिलेगी तो उस आजादी के टाइम हम कैसे शासन व्यवस्था बनाएंगे? क्या एकदम से आजादी मिलते ही हम हमारे देश को सही तरीके से चला पाएंगे? उस देश को चलाने के लिए रूल रेगुलेशन, नियम कायदे कानून कहां से लाएंगे? क्योंकि अंग्रेजों के कायदे कानून नियम जो थे वो तो बड़े खतरनाक थे, वो तो तानाशाही प्रकार के थे। अगर उनको प्रयोग करेंगे तब तो देश का शासन चलता ही नहीं। तो भारतीयों के लिए बेहतर तरीके से शासन व्यवस्था के रूल रेगुलेशन बनाने की आवश्यकता थी। और अब ये रूल रेगुलेशन बनाएगा कौन? सवाल आता है ना कई बार कि भाई बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा। तो ऐसे यहां पर भी सवाल था कि इस भारतीयों के शासन व्यवस्था के लिए रूल रेगुलेशन, नियम कायदे कानून किस तरीके से बनाए जाएं, कौन बनाएगा, क्या तरीके रहेंगे।
तो इसी संदर्भ में एक विचार आया, उसको बोला गया संविधान सभा, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। और यह विचार जो है ना, सबसे पहले 1934 में एम एन रॉय इन्होंने रखा। ये पिक्चर जो है वो एम एन रॉय की है, ठीक है। तो एम एन रॉय ने इस विचार को रखा कि भाई आजादी के तुरंत बाद है ना, इससे पहले कि गड़बड़ हो, मामला हो। मेरी आवाज आ रही है ना आप लोगों तक? आवाज आ रही है? तो हाउस द जोश का आंसर देंगे एक बार, हाउस द जोश। मेरे को लग रहा है शायद आवाज नहीं आ रही, तो मैं एक बार चेक कर लेता हूं कि आवाज आ रही है कि नहीं। फिर आपको बहुत इंटरेस्टिंग सी स्टोरीज और कहानियों के माध्यम से एक क्लास मैं समझाऊंगा, ठीक है। सेकंड चैप्टर बढ़िया से, चलो बहुत बढ़िया आवाज आ रही है, thank you यार। तो एम एन रॉय ने यह विचार रखा कि भाई आजादी तो ले लोगे, संघर्ष तो कर रहे हो आजादी के लिए, लेकिन आजादी के बाद भी क्या आपस में लड़ोगे? क्या आजादी के बाद सत्ता कौन संभालेगा? लोग आपका कहना क्यों मानेंगे? शासन व्यवस्था कैसे चलेगी? उसके लिए नियम बनाने पड़ेंगे और नियम बनाने के लिए संविधान सभा बनानी पड़ेगी। तो इन्होंने राय दी। अब इनकी इस राय के ऊपर 1935 में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी, उन्होंने पहली बार भारत के संविधान के निर्माण के लिए आधिकारिक रूप से संविधान सभा के गठन की मांग की। इससे पहले उन्होंने आपस में ही मंथन किया, विचार विमर्श किया, उनको समझ में आया यार कॉन्सेप्ट तो सही है, जरूरी है, बिना संविधान के तो देश का शासन चलेगा नहीं, और संविधान बनाने के लिए संविधान सभा चाहिए। और संविधान सभा उस टाइम क्योंकि हम अंग्रेजों के गुलाम थे तो अंग्रेजों की मर्जी के बिना तो बना नहीं सकते थे। अंग्रेजों से आवश्यकता थी कि उनकी परमिशन लेकर के हम ये काम करें। तो राष्ट्रीय कांग्रेस, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी, उन्होंने आधिकारिक रूप से डिमांड की 1935 में। यहां से दो क्वेश्चन बन जाते हैं। सबसे पहला ये कि संविधान सभा का विचार सबसे पहले किसने रखा, तो उसमें आपको एम एन रॉय टिक कर लेना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार संविधान के निर्माण के लिए आधिकारिक रूप से संविधान सभा के गठन की डिमांड किस वर्ष की, 1935। ये एक क्वेश्चन बन जाता है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, यहां से इंपॉर्टेंट चीजें बन जाती हैं। अब क्या होता है, ये डिमांड करते हैं, मामला चलता है, ठीक है, और अंग्रेज लोग थोड़ा सा टालम मटोल करते हैं, टाल मटोल करते हैं। उनको लगता है कि क्या यार फालतू में फिर से एक और नई डिमांड उठाने लग गए, क्योंकि उस टाइम भारतीय कई सारे आंदोलन चला रखे थे और उन आंदोलनों को अंग्रेज लोग ज्यादा सीरियसली भी नहीं ले रहे थे। उनको लगता था कि यार कि क्या होगा क्या नहीं, एक और नया आंदोलन आ गया, एक और नई डिमांड हो गई, उन्होंने सीरियसली नहीं लिया। लेकिन इस समय भारत के नेता बहुत ज्यादा सीरियस थे, उनको पता था कि देश का शासन चलाना है तो ये चीज प्राथमिक तौर पर हमारे पास होनी चाहिए। 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से जवाहरलाल नेहरू ने एक घोषणा की।
उन्होंने घोषणा की कि जब भारत आजाद होगा तो उस आजाद भारत के संविधान का निर्माण वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनी गई संविधान सभा के द्वारा किया जाएगा। यानी कि उन्होंने 1938 में ही यह चीज क्लियर कर दी कि भारत का संविधान एक ऐसा संविधान होगा जिसमें सभी को प्रतिनिधित्व दिया जाएगा, जाति, धर्म, भाषा, लिंग, इसका कोई भेदभाव नहीं रहेगा। इस तरीके के विचार इसलिए आए क्योंकि स्वतंत्रता संघर्ष का आंदोलन लंबे समय से चला था, तो हमने उन कमियों को देखा था, किस तरीके की कमियां थी, उनको दूर कैसे किया जा सके, और इनको दूर करने, लोगों को समान अनुभूति देने का एकमात्र सबसे बड़ा उपाय, सबसे बड़ी गारंटी होती है कि सबको बराबर अधिकार दिया जाए। अब बराबर अधिकार कैसे हो सकते हैं? सबको कैसे अनुभूति हो कि हमारे पास बराबर अधिकार है? तो सबको right to vote, equal right to vote, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार दे दिया जाए, जिसमें ना कोई जाति, ना कोई धर्म, ना कोई भाषा, ना कोई क्षेत्र, किसी चीज का बंधन नहीं। जो भी वयस्क भारत का नागरिक होगा वो वोट डाल सकता है, सबको एक वोट डालने की अनुमति। ये मैसेज दिया गया और इस मैसेज के बाद से पूरे भारत के अंदर स्वतंत्रता सेनानियों के साथ-साथ आम भारतीय नागरिक लोगों को भी ये चीज समझ में आने लगी कि देश का विकास, तो हम, हमारा विकास, हम सबको आजादी तभी मिलेगी जब हम अंग्रेजों को भगाएंगे, अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन तेज करेंगे। क्यों आजादी मिलेगी तो क्या होगा? सबको बराबर अधिकार मिलेंगे, मनुष्य के रूप में अधिकार मिलेंगे, एक मानव के रूप में गरिमा का जीवन जीने का मौका मिलेगा। तो जवाहरलाल नेहरू की इस घोषणा के साथ साथ उन्होंने यह भी क्लियर किया कि हम कोई बाहरी हस्तक्षेप नहीं रखेंगे इसमें। इसका मतलब कि हम अपनी मर्जी से संविधान सभा बनाएंगे। तो ये एक बहुत ही, कहते हैं ना कि ब्रेव घोषणा, एक बहुत ही बहादुरी पूर्वक की गई घोषणा थी, क्योंकि उस समय हम अंग्रेजों के गुलाम थे, अंग्रेज लोग इतने सीरियसली नहीं ले रहे थे। लेकिन यहां पर चीजें पलटनी शुरू होती हैं। जिंदगी में पासा कब पलट जाए आपको पता नहीं है ना, बहुत सारी चीजें समय के साथ साथ बदल जाती हैं। यहां पर भी ऐसा ही हुआ। यहां पर अंग्रेजों ने कभी भी नहीं सोचा था वो चीज हो गई। क्या चीज हुई उसको मैं समझाता हूं। अंतरराष्ट्रीय स्तर पर कुछ बदलाव हो रखे थे, ठीक है। अंतरराष्ट्रीय स्तर पर क्या बदलाव हो रखे थे? 1939, 1939 में दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो गया, world war two, second world war शुरू हो गया भाई। क्योंकि और सेकेंड वर्ल्ड वार शुरू होने के लिए भी कई सारी ब्रिटिश नीतियों को दोषी ठहराया जाता है, क्योंकि इन्होंने ब्रिटेन, ब्रिटेन ने जो है, ब्रिटेन और फ्रांस ने जर्मनी और इटली कर, के खिलाफ तुष्टीकरण की नीति अपनाई थी। अब आप कहोगे सर ये तुष्टीकरण की नीति क्या है, तो इसके लिए आपको मेरी अंतरराष्ट्रीय संबंध की क्लास देखनी पड़ेगी, यूट्यूब पर ही है, मेरे नाम से सर्च कर लेना, Lalit Yadav सर अंतरराष्ट्रीय संबंध या आईआर, उसमें मैंने सारी चीजें समझाई है, ठीक है। अब हम मुद्दे पे आ जाते हैं। 1938 में घोषणा की, अंग्रेज लोग उस टाइम इतने सीरियस थे नहीं, लेकिन उन्नीस सौ उनतालीस में दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो जाता है। इस दूसरे विश्व युद्ध में दो गुट थे, एक गुट जो अमेरिका का था और दूसरा गुट जो जर्मनी का था। यूएसए वाले गुट में ब्रिटेन भी था, ठीक है, ब्रिटेन था, फ्रांस था, ठीक है, और सोवियत संघ था, यूएसएसआर ये था। यहां पर जर्मनी, जापान और इटली, ये तीन देश। अब ब्रिटेन उस समय महाशक्ति होती थी। अब युद्ध छिड़ गया, अब युद्ध छिड़ गया तो उस टाइम जर्मनी, जापान, इटली ने अपनी शक्तियां बहुत बढ़ा ली थी। हिटलर के नेतृत्व में जर्मनी एक महान शक्ति बनने की ओर अग्रसर था। युद्ध होने लगा। इस युद्ध में जर्मनी, जापान, इटली इनके ऊपर कई बार काफी टाइम तक कई क्षेत्रों में हावी होने लगे, विस्तार करते हुए कई क्षेत्रों तक पहुंच गए। ब्रिटेन युद्ध में शामिल हुआ तो ब्रिटेन को आवश्यकता महसूस हुई कि ऐसे काम नहीं चलेगा, भारतीयों का सहारा लेना पड़ेगा। बिना भारतीय सैनिकों के या बिना भारतीयों की मदद के हम ये युद्ध में विजय हासिल नहीं कर पाएंगे। तो इन्होंने बिना कुछ घोषणा करे इस, यहां पर भी एक बार फिर से भारतीयों को युद्ध में शामिल कर दिया। अब इस समय भारत के जितने भी नेता थे वो इस चीज को लेकर के बड़े जोर शोर से अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन करने लग गए और पुख्ता तौर पर डिमांड रखने लग गए कि आजादी दो, आजादी देने की घोषणा करो, वादा करो, तब हम मदद करेंगे। क्योंकि इस समय भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों को वो आशा की किरण दिख गई थी, वो उम्मीद की किरण दिख गई थी कि अब भारत को आजाद कराया जा सकता है, वैसे तो अंग्रेज जाएंगे नहीं। तो इन्होंने वादा मांगा, उन लोगों ने वादा देना पड़ा, मजबूरी थी उनकी, नहीं देते तो उनका खस्ता हालत हो ही रखी थी। तो ऐसे में 1940 के अंदर क्या होता है, इस मांग को ब्रिटिश सरकार जो है ना सैद्धांतिक रूप से स्वीकार कर लेता है और इसको 1940 के अगस्त प्रस्ताव के नाम से जाना जाता है। कई बार आपसे पूछ लिया जाता है ना कि अगस्त प्रस्ताव निम्नांकित में से किससे संबंधित है, ठीक है, तो उसमें आपको इस चीज के बारे में बताना है कि स्वतंत्र भारत में संविधान सभा के निर्माण के से संबंधित और वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान के निर्माण से संबंधित है। तो इसको अगस्त प्रस्ताव कहा जाता है। अब अंग्रेजों ने इस बात को माने, माना तो मानने के बाद विश्व युद्ध उस टाइम तक चल ही रहा था, अंग्रेजों के सामने कोई और विकल्प था नहीं, ठीक है, तो उनको भारतीयों के जो अलग-अलग आंदोलन चल रहे थे, और इस समय देखिए भारतीय नेताओं ने बहुत सही रणनीति अपनाई। इस समय समझ गए थे कि मामला जो है ना केवल अहिंसा या केवल हिंसा से नहीं चलेगा, दोनों का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, दोनों को सम्मिलित करके करना पड़ेगा काम। तो हिंसक आंदोलन भी चल रहा था और अहिंसक आंदोलन भी चल रहा था, दोनों तरफ से अंग्रेजों के खिलाफ चल रही थी चीजें। अंग्रेजों को समझ में आ गया कि भाई भारतीयों को आज समझाना बुझाना जरूरी है, नहीं तो मामला बिगड़ जाएगा। तो ऐसे में 1942 में 1942 के अंदर ब्रिटिश सरकार के कैबिनेट मंत्री थे जिनका नाम था स्टैनफोर्ड क्रिप्स, ठीक है, इनको भारत भेजा गया। किस लिए भेजा गया? कि जाओ और जाकर के स्वतंत्र भारत के निर्माण के लिए एक प्रारूप प्रस्ताव बताओ भारत को। यह बताओ कि तुम जब आजाद होगे तो तुम्हें आजादी के टाइम कैसे कैसे चीजें मिलेंगी, किस तरीके से तुम देश का संविधान बनाओगे, क्या-क्या नियम कायदे कानून होंगे। और इसमें यह कंडीशन रख दी कि ये जो प्रस्ताव है ना, ये जो संविधान बनेगा, ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाने के बाद बनेगा, क्योंकि उस टाइम निश्चित नहीं था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर कब तक चलेगी। वो तो 1945 में अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी के पे परमाणु बम गिराए, उसके बाद युद्ध समाप्त हुआ। नहीं तो जापान, इतने से जापान द्वीपीय देश ने अमेरिका जैसे देश के दांत खट्टे कर रखे थे, उनकी धज्जियां उड़ा करके रख दी थी। ब्रिटेन की हालत बहुत पतली हो गई थी। चलो बहरहाल वो आईआर का मामला है, वो मेरी आईआर की क्लास में देख लेना, अंतर्राष्ट्रीय संबंध की क्लास में जो है वहां पर देख लेना, ठीक है। तो ये आते हैं, इनको कहा गया कि भाई दूसरे विश्व युद्ध के बाद हम इसको अपनाएंगे, लेकिन इनके जो प्रस्ताव थे वो प्रस्ताव मुस्लिम लीग को भी पसंद नहीं आए और मुस्लिम लीग के साथ-साथ अन्य कुछ लोगों को भी नहीं समझ में आए, ठीक है। मोटा मोटी तौर पर यह रहा कि क्रिप्स मिशन के जो प्रस्ताव थे उसको भारत में स्वीकृति नहीं मिली। स्वीकृति ना मिलने का एक कारण यह भी था कि मुस्लिम लीग इस टाइम इस डिमांड पर अड़ गई थी कि हमें तो अलग देश चाहिए, हम भारत के साथ नहीं रहेंगे, जो मुस्लिम बाहुल्य इलाके हैं उनको पाकिस्तान बनाओ। और इस चीज की बात यहां पर नहीं की गई थी। इसमें दो अलग-अलग संविधान सभाओं की बात नहीं की गई थी, इसमें एक ही संविधान सभा बनाने की बात की गई थी। तो मामला बना नहीं और इसको रिजेक्ट कर दिया गया और यह हो गया रिजेक्ट। अब मामला रिजेक्ट हुआ, रिजेक्ट होने के बाद उस दौर में सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी समाप्त हो गया। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो मैंने आपको बताया कि अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, सोवियत संघ, इनका जो संघ था, ये, ये ग्रुप जीत गया, विजय हासिल हुई। विजय तो हासिल हुई लेकिन ब्रिटेन की हालत बहुत पतली हो गई। जैसे लूज मोशन लग जाते हैं किसी को सात आठ दस दिन तक और उसके बाद वो तंग हो जाता है, बेचैन हो जाता है। जिंदगी में इस चीज का अनुभव आप लोगों ने जरूर लिया होगा। लगभग उसके बाद जो शरीर से पानी की कमी होती है, शरीर में जो न्यूट्रिशंस की कमी होती है, उसी तरीके की हालत इस समय ब्रिटेन की हो गई थी। कई बार होता है ना, बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें मिलती आती है, अच्छी अच्छी चीजें कि अरे वाह शादी में जा रहे हैं, ब्याह में जा रहे हैं, भंडारा लगा है, शादी में खाना लगा है, और शादी में जाकर के एक ही प्लेट देख उठाएंगे और एक ही प्लेट में लेकर के वहां पर चावल भी डाल रहे हैं, छोले भी डाल रहे हैं, दाल भी डाल रहे हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद थोड़ा सा आगे बढ़े, अच्छा दही बड़ा भी वो भी डाल लेते हैं, फिर थोड़ा आगे देखे अरे गुलाब जामुन भी है वो भी रखो उस पर, अच्छा रसगुल्ला भी है वो भी रखो, रसमलाई भी है उसको भी डालो एक ही के ऊपर। फिर थोड़ी देर में अच्छा सलाद भी है थोड़ी वो भी, अचार तो रहेगी, अचार का है, फिर अचार ढूंढ करके डालोगे, फिर कहोगे नहीं पापड़ भी चाहिए, पापड़ भी डालो, वो सजा करके खा लोगे, लगेगा अच्छा कि भाई बहुत है, लेकिन उसके बाद दिक्कत होती है, <laughs> जो प्रॉब्लम होती है, जो समस्या उत्पन्न होती है, वो फिर आपको ही पता है कि कैसी समस्या है। वैसी ही हालत ब्रिटेन की थी उस समय।
बिल्कुल खस्ता हालत, विजयी जरूर था लेकिन खस्ता हालत में था। तो ऐसे समय में भारतीयों ने अपने आंदोलन को और तेज किया और डिमांड की कि भाई क्या हुआ तुम्हारा वादा, वो कसम वो इरादा जिसमें तुमने कहा था हमें कि हम आजादी देंगे और उसके संविधान सभा बनाने में मदद करेंगे, क्या हुआ? तो आखिरकार में थक हार करके ब्रिटिश सरकार ने एक मिशन भेजा जिसको बोला जाता है कैबिनेट मिशन। 1946 में, 1946 का कैबिनेट मिशन प्लान ये भेजा जाता है। अब कैबिनेट मिशन प्लान जो है वो पूरी तैयारी के साथ आता है। इसने मुस्लिम लीग की, लीग की जो डिमांड थी कि भाई दो संविधान सभा होनी चाहिए, वो खारिज कर दी। देखो ये कैबिनेट मिशन प्लान के उस टाइम की बातचीत है, इसमें समझा रहे हैं एक दूसरे को कि अरे मान जा ताऊ, गुरुजी मान जाओ, समझ जाओ, है ना, आजादी दे रहे वही बदड़ी बात है, आपस में <laughs> मत लड़ो। इन्होंने समझाया कि भाई हम दो संविधान सभा का झंझट तो नहीं ले सकते, हाँ लेकिन हम ऐसा काम कर सकते हैं कि जो संविधान सभा बनेगी उस संविधान सभा में सबको अच्छा सही तरीके से रिप्रेजेंटेशन दे सकते हैं और मुस्लिम लीग के लिए सीटें हम वहां पर अलग से निर्धारित कर सकते हैं या उनको रिप्रेजेंटेशन दे सकते हैं। तो इस तरीके की योजना से मुस्लिम लीग ने संतुष्ट हुई और जब संतुष्ट हो गई तो उसके बाद अल्टीमेटली भारत के संविधान के बनना शुरू हुआ। कैबिनेट मिशन योजना के सिफारिशों के बाद नवंबर 1946 में भारत की संविधान सभा का गठन हुआ। ठीक है, नवंबर 1946 यहां पर होगा, <clears throat> नवंबर 1946 में संविधान सभा का गठन हो गया। अब यहां पर एक प्री का प्रश्न बन जाएगा। प्री का प्रश्न आपसे यह बनेगा कि भारत की संविधान सभा निम्नांकित में से कौन से आयोग की सिफारिश पर बनाई गई? पहला माउंटबेटन योजना, दूसरा क्रिप्स मिशन, तीसरा कैबिनेट मिशन, चौथा कुछ भी डाल देंगे, ठीक है, कुछ भी, कुछ भी। तो इन चारों में से आपको आंसर देना, मैंने आपको छूट दे दी है एक विकल्प की, तीन में से ही बता दो। तो करेक्ट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में सबको बताना है, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं और हो सकता है कि इस तरीके से चीजें किसी एक अलग क्वेश्चन में एक लाइन दे दी जाए, उस लाइन में पूछ लिया जाए। मैं क्लास के एंड में ये सवाल आपसे पूछ लूंगा। तो कैबिनेट मिशन जो है इसका करेक्ट आंसर है। अब संविधान सभा का गठन हुआ, अब इसकी कुछ योजनाएं देख लेते हैं कि क्या-क्या इन्होंने प्रावधान रखे। ठीक है, इन्होंने प्रावधान ये रखे कि भाई भारत एक बड़ा देश है तो कुल सदस्य संख्या है वो 389 रखेंगे और इसमें 296 सीट जो है वो ब्रिटिश भारत के लिए रहेगी और 93 सीट देसी रियासतों के लिए रहेगी। उस टाइम ऐसा इलाका था ना ब्रिटिश भारत, यानी कि जिसपे अंग्रेजों का कब्जा था, देसी रियासतें जो अंग्रेजों की अधीनता में काम कर रही थी लेकिन उनको कुछ स्वतंत्रताएं दी गई थी, राजा महाराजे अपने शासन चलाते थे।
अब इन्होंने उन दोनों का ख्याल रखा कि ठीक है भैया, इतनी सीट तुम्हारी, इतनी सीट तुम्हारी। अब इसके चुनाव के लिए बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज करी, जो ब्रिटिश भारत से जो दो सौ छियानवे सीटें थी, इनके लिए जो प्रांतीय विधानसभाएं थी उस समय, जो प्रांतीय विधानसभाएं थी इनके द्वारा निर्वाचित निर्वाचन हुआ, यानी कि संविधान सभा के जो सदस्य थे उनका निर्वाचन किया गया प्रांतीय विधानसभाओं के द्वारा, जो दो सौ छियानवे सीटों की बात की गई थी उसके लिए। ठीक है, सभी समुदायों को उसमें प्रतिनिधित्व दिया गया था, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। ठीक है, और वोटिंग हुई। उसके बाद मुद्दा आता है देसी रियासतों का। देसी रियासतों की प्रवृत्ति अंग्रेज लोग समझते थे, उनको यह चीज समझ थी कि भाई यहां पर वोटिंग नहीं करा सकते क्योंकि देसी रियासत वाले राजा महाराजे हैं, वो अपनी इज्जत पे ले लेंगे इस चीज को। तो उन्होंने रास्ता निकाला कि भाई जो देसी रियासतों के प्रतिनिधि हैं वो नामांकित होंगे। देसी रियासतों के प्रतिनिधियों का चयन रियासतों के प्रमुखों द्वारा किया जाना था, यानी कि जो रियासत का प्रमुख होता था उसको अधिकार दे दिया गया कि भाई तुम चुनो, तुम भेज दो अपनी जगह पर किसको भेजना चाहते हो, जिसको तुम संविधान सभा में भेजोगे उसको हम मान लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। ठीक है, तो ये बात हुई। तो इस तरीके से आपके सामने एक अंतर ये निकला, एक कंक्लूजन जो है, एक परिणाम जो है वो ये निकला, निष्कर्ष जो है वो ये निकला कि भारत की संविधान सभा ना तो पूर्ण रूप से निर्वाचित थी, ना ही पूर्ण रूप से नामांकित थी। दोनों का मेल था, दोनों का मिक्सचर था। ठीक है, आंशिक रूप से नामांकित, आंशिक रूप से निर्वाचित। ठीक है, इसको हम बोलते हैं पार्शियली नॉमिनेटेड और पार्शियली इलेक्टेड बॉडी, दोनों के गुण इसके अंदर थे। अब यहां से आपका क्वेश्चन बन जाएगा, मेंस का भी बन सकता है कि भारतीय संविधान सभा के निर्माण की प्रक्रिया, भारतीय संविधान सभा के निर्माण की प्रक्रिया ने किस तरीके से भारत के संविधान को दिशा निर्देश प्रदान किया या भारत के मजबूत संविधान के लिए मार्ग प्रशस्त किया, इस तरीके से एक सवाल बन सकता है। उसका आंसर आप तभी दे पाएंगे जब आगे की चीजें भी पढ़ेंगे, और आगे की चीजें आप इसीलिए पढ़ोगे क्वेश्चन की जिज्ञासा जग गई, नहीं तो बहुत सारे लोग थोड़ी देर में आते हैं, थोड़ी देर में जोश जोश से आएंगे, ये क्लास हो रही है, आए आए, और फिर उसके बाद देखेंगे थोड़ी देर क्लास ओ जोर धीरे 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 ठंडा होता चला जाए, फिर शकल ऐसे उतरती चली जाएगी, फिर हाँ सर नींद आ रही है, फिर मैं बोलता हूँ तुमसे हाँ उतर जाओ, फिर जाके हाँ हाँ हाई सर हाई सर, फिर सोचेंगे सर क्या हुआ, भूल गए भूल गए। <laughs> तो आपके लिए जरूरी है कि बीच में आपको कुछ क्वेश्चंस दिए जाते रहे ताकि आपको पता रहे कि हाँ भैया क्या करना है, किस तरीके से चीजों लेकर के चलनी है। तो आंशिक रूप से नामांकित, आंशिक रूप से निर्वाचित, इसका टेस्ट भी मैं थोड़ी टाइम में ले लूंगा जब आ, स्पेशल क्लास लूंगा उसमें, ठीक। अब संविधान सभा का चुनाव जो है वो जुलाई अगस्त 1946 में हुआ, ठीक। जो दो सौ छियानवे सीटें थी ब्रिटिश भारत के लिए, उनके लिए इलेक्शन हुआ। इस इलेक्शन में जैसा कि स्वाभाविक था, जाहिर था, कांग्रेस को ज्यादा बहुमत मिलना था, तो कांग्रेस को 208 सीट मिली, क्योंकि उस टाइम सबसे बड़ी पार्टी भारत में कांग्रेस ही थी, उसका प्रभाव भी बहुत ज्यादा था भारतीयों के ऊपर। मुस्लिम लीग को भी 73 सीटें मिली और कुछ छोटे-छोटे अलग-अलग स्वतंत्र सदस्य अलग समूहों को 15 सीटें जो है यहां पर मिल गई। तो इस तरीके की सीटों का आवंटन यहां पर हुआ। यह आपके लिए काम का नहीं है, मैं बस सिर्फ आपको समझा दे रहा हूं कि किस किस को कितनी सीट मिली। हां, हिस्ट्री में काम आ जाएगा ये, लेकिन polity में इतना काम का नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने आपकी जो अंदर आत्मा की आवाज आती है ना, उसकी परिपूर्ति के लिए मैंने बता दिया कि ठीक है, चलो आपको भी थोड़ी सी संतुष्टि हो जाए, नहीं तो कई लोग कहेंगे सर आपने ये नहीं बताया। क्योंकि इस तरीके के सवाल पता है कौन पूछते हैं? इस तरीके के सवाल पूछते हैं बस में ट्रेवल करने वाले अननोन अंकल, अननोन विख्यात प्रसिद्ध विज्ञानी अंकल। अब ये कौन होते हैं? ये वो लोग होते हैं कि जब आप ट्रेन में या बस में सफर कर रहे होते हैं तो आपके आसपास की सीट पर वो बैठे रहते हैं, विराजमान रहते हैं, और वो फिर आपको देखते हैं, आपको देख करके उनके मन में कुछ चुल सी मचती है कि इस बच्चे का जरा शोषण किया जाए, इसको जरा अपने ज्ञान का वो प्रदर्शन किया जाए, कैसे करके इस बच्चे से पूछा जाए। तो पहले आपसे नाम वाम पूछेंगे कि बेटा कहां से हो, क्या करते हो, और गलती से तुमने बोल दिया कि मैं तो यूपीएससी की तैयारी करता हूं, फिर वो ऐसे ऐसे सवाल निकाल करके लाएंगे जो उनको तो आता है लेकिन बाकियों को नहीं पता होगा, जिनका यूपीएससी से कोई लेना देना नहीं है। तो वहां पर वो ऐसे सवाल पूछेंगे, बताओ जब इलेक्शन हुआ संविधान सभा का, मुस्लिम लीग को कितनी सीट मिली, कांग्रेस को कितनी सीट मिली, और स्वतंत्र सदस्य थे उनको कितनी सीट मिली, कौन सा प्रधानमंत्री इस तरीके से फलाना फलाना ये बना वो बना, है ना, ऐसे ऐसे सवाल पूछेंगे। तो उन लोगों की आत्मा की शांति के लिए <laughs> यहां पर है, बाकी यूपीएससी में इतना ज्यादा अधिक महत्व इसका नहीं है, ठीक है। महत्व किस चीज का, उस चीज को समझिए। महत्व यहां पर है देसी रियासतों का। देसी रियासतों ने 93 सीटें जो दी गई थी वो नहीं भर पाई। क्यों नहीं भर पाई? क्योंकि आपको पता है देसी रियासतें तो देसी रियासतें, है ना, दी बॉयज वाली सिस्टम वाला मामला कि हाँ भाई हम तो टसन में, हम तो हट्टे कट्टे पहलवान टाइप है, ऐसे ही राजा महाराजा कि हम राजा महाराज, हम राजा धीराज महाराज, हम संविधान सभा में जाएंगे, हम उनकी बात मानेंगे, चुने हुए प्रतिनिधियों की, अलग-अलग जाति धर्म समुदाय क्षेत्र भाषा के लोगों की, क्योंकि ये अपने आप को उच्च स्तर पर रखते थे, बाकियों को निम्न स्तर पर समझते थे। तो इन्होंने कहा कि ना हम संविधान सभा से अलग हैं, हम नहीं जा रहे, तुम करो। इन्होंने अलग रहने का निर्णय लिया, ठीक है। तो ये मामला यहां पर हुआ। लेकिन एक अच्छी चीज जो है संविधान सभा के इलेक्शन में ये निकल करके आई कि भारत के सभी मतदाताओं ने, वयस्क मतदाताओं ने जरूर वोट नहीं किया, उनके प्रतिनिधियों ने वोट किया, लेकिन फिर भी भारत की संविधान सभा में हर समुदाय, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, पारसी हो, एंग्लो इंडियन, भारतीय, ईसाई, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, हर तरीके के समुदायों को प्रतिनिधित्व मिला। इवन भारत में महिलाओं को भी इसमें प्रतिनिधित्व दिया गया। ये एक बहुत बड़ी विशेषता थी उस समय की प्रक्रिया की, और भारत के स्वतंत्रता सेनानी और भारत के संविधान सभा को बनाने वाले और चुनने वाले लोगों के दिमाग, उनके विजन को यह दर्शाता है कि वो लोग उस समय कितना बेहतर तरीके का विजन रखते थे और किस तरीके से देश को आगे दिशा दे, देना चाहते थे। तो ये एक तरीके से धार्मिक वो धर्मनिरपेक्ष तरीके की संविधान सभा देखने को मिली। अब इसमें एक चीज जो है ना, वो बड़ी वो हुई, बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज हुई। क्या इंटरेस्टिंग सी चीज हुई मैं आपको बताता हूं। उससे पहले मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूं। ये पिक्चर देखिए, इन पिक्चर को देखते ही आपको क्या याद आता है? कौन कौन है जो इन महापुरुष को जानते हैं और कौन कौन है ऐसे जो नहीं जानते? जिन्होंने नहीं भी पढ़ाई लिखाई की होगी ना, वो भी जरूर जानते होंगे। नोट के ऊपर तो फोटो देखी होगी, ठीक है। तो हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की। अब आप कहोगे सर महात्मा गांधी जी को यहां पर आप क्यों लेकर गए? तो उसका रीजन बताता हूं। हमारे स्वतंत्रता संघर्ष में जितने भी स्वतंत्रता सेनानी थे उनमें से अधिकतम लोग भारत की संविधान सभा में चुन लिए गए, लेकिन महात्मा गांधी जो हैं वो संविधान सभा में नहीं चुने गए। अब आपको लगेगा ऐसा कैसे हो गया, चुने क्यों नहीं गए? उसका रीजन ये था, वो ये किसी में ताकत नहीं थी कि महात्मा गांधी संविधान सभा का हिस्सा बनना चाहते हैं और उनको नहीं चुने। नहीं, उस समय इनसे बड़ा कद्दावर नेता नहीं था, ये जो कहते थे वो चीजें होती थी। लेकिन महात्मा गांधी ने अपने आप को खुद ही संविधान सभा से अलग कर लिया। ये बोले कि नहीं, मैं संविधान सभा का सदस्य नहीं बनूंगा। अब आपके माइंड में आएगा कि ऐसा क्यों किया? एक तरफ तो पूरे देश को आजादी दिलाने के लिए इतने सारे आंदोलन चलाए महात्मा गांधी ने, और दूसरी तरफ जब देश के बेहतरी के लिए संविधान बनाने के लिए जो संविधान सभा बनाई जा रही है उसमें महात्मा गांधी क्यों नहीं शामिल हुए? तो इसके पीछे कुछ तर्क थे, कुछ रीजन थे। सबसे पहली चीज, महात्मा गांधी ये मानते थे कि हमारी जो संविधान सभा है ना वो सोवरन नहीं है, वो संप्रभु नहीं है। संप्रभु मतलब जिसने अपने आप सारा डिसीजन लिया, वो अपने आप सारा काम किया हो। ये कहते थे कि यार ये जो संविधान सभा बनी है ना, ये विदेशियों के कहने पर बनी है। कैबिनेट मिशन, कैबिनेट मिशन जो था ना, उसकी सिफारिशों पर बनी है। उसने बताया था कि कितने लोग कहां से आएंगे, कितने लोग कहां से आएंगे। हम लोगों ने तो डिसीजन लिया ही नहीं। तो मैं तो ऐसे किसी भी निर्णय का भागीदार नहीं बनूंगा जो भारतीयों के द्वारा ना लिया गया हो, पूर्ण रूप से भारतीयों के द्वारा ना लिया गया हो। विदेशी है तो संप्रभु नहीं मानते थे, निकल गए। दूसरा, महात्मा गांधी दो तीन चीजों के खिलाफ थे। दो तीन चीजों के खिलाफ क्या थे? एक तो ये भारत में संसदीय व्यवस्था नहीं चाहते थे, ठीक है, ये चाहते थे कि भारत में ग्रामीण स्तर पर ज्यादा फोकस किया जाए, केंद्र को अधिक शक्तिशाली बनाने के बजाय गांवों को अधिक शक्तिशाली बनाया जाए, जन जनमानस तक, जन समुदाय तक इनके पास वास्तविक शक्ति हो। लेकिन तत्कालीन परिस्थितियां ऐसी थी कि भारत में इस तरीके की व्यवस्था नहीं बनाई जा सकती थी, संसदीय व्यवस्था ही ज्यादा बेहतर प्रतीत हो रही थी। इसलिए बाकी जो नेता थे वो एकमत थे इस तरीके की व्यवस्था के लिए कि भाई आजाद होने पर संविधान जब बनाएंगे तो एक ऐसी व्यवस्था रखेंगे जिसका हमें एक्सपीरियंस है, एकदम नई व्यवस्था नहीं बना सकते हैं। तो इसलिए महात्मा गांधी ने कहा कि भाई ठीक है, आप देखो मेरा काम है देश को आजाद करवाना, वो मैं करवा रहा हूं, मैंने उन्हें करवा भी दिया, मैं संविधान सभा का सदस्य नहीं बनूंगा। तो ये संविधान सभा के सदस्य नहीं बने, ठीक है। कई बार आपसे सवाल पूछ लिया जाएगा कि निम्नांकित में से कौन-कौन भारत की संविधान सभा के सदस्य थे, और उसमें आपको विकल्प दे दिया जाएंगे जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, और फिर इनमें से आपको सब चूज करने के लिए पूछ लिया जाएगा वगैरह वगैरह। तो आपको बी एन राव भी दे देंगे, तो आपको नीचे कई सारे ऑप्शन दे देंगे कि केवल ये ये सही, केवल ये ये सही, केवल ये ये सही। तो आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन सदस्य नहीं थे। कमेंट बॉक्स में आंसर देगा, देना है, मैं नहीं दूंगा, ठीक है। और यहां से एक मेंस का क्वेश्चन भी आपकी polity में बन जाएगा। polity में मेंस का क्वेश्चन ये बन जाएगा कि स्वतंत्रता संघर्ष के उच्च आदर्शों को समाहित से उ, उ, उच्च आदर्शों से प्रेरित भारत की संविधान सभा महात्मा गांधी के सानिध्य के बिना किस तरीके से भारत के संविधान को निर्माण करने में चुनौतियों का सामना करते हुए अग्रसर हुई। महात्मा गांधी अगर भारत की संविधान सभा के हिस्सा होते तो भारत के संविधान में क्या-क्या बदलाव हो सकते थे। इस तरीके से चीजें जोड़ करके मेंस का क्वेश्चन जो है आपसे पूछ लिया जाएगा। अब आंसर आप तभी लिखोगे जब आप क्लास पूरी देखोगे। अब अगर आंसर जानना है तो क्लास देखनी पड़ेगी, तो अब पूरी क्लास देखते हैं, आगे भी चलते हैं। आपके सामने ऐसे ही क्वेश्चंस मैं डालता चला जाऊंगा। जो पूरी क्लास में जिंदा रहेंगे, जीवित रहेंगे, जागृत रहेंगे, जागरूक रहेंगे, उनकी जिंदाबाद होगी, वो एग्जाम भी पास करेंगे, वो आगे भी बढ़ेंगे। चलो, तो यहां तक का मामला मेरे को लगता है आपका क्लियर हो गया होगा। अब संविधान सभा की कार्यप्रणाली देख लेते हैं। अब यहां से प्रीलिम्स के लिए जो इंपॉर्टेंट चीजें आ गई ना, यहां पर जो है प्रीलिम्स टाइप की चीजें आने लग गई। अब ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं हर तरीके के एग्जाम में, और वहां पर जाने के लिए सबसे पहले आप लोग लाइक शेयर जरूर करते हुए चले जाएं। लाइक शेयर करें, लाइक शेयर आप लोग नहीं करते हो तो यार बड़ा दुख होता है कि हम आपके लिए इतनी मेहनत से क्लास लेकर के आते हैं और आप लोग उसको लाइक शेयर ही नहीं करते, ठीक है। चलिए, अब संविधान सभा बन गई।
सब लोग आ गए तो उनकी बैठक निर्धारित हुई। यह सवाल हमेशा पूछा जाता है और वो जो बस वाले अंकल थे वो भी इस तरीके का सवाल पूछते हैं, अच्छा बेटा बताओ यूपीएससी की तैयारी करते हो, ये बताओ संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई, कितनी तारीख को हुई? तो आपको बताना है जो पहली बैठक थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुई। अब ये 9 दिसंबर 1946 मतलब हमारी आजादी से पहले ही पहली बैठक हो गई थी। ये ध्यान रखना, कई बार आपसे पूछ लिया जाएगा, एक स्टेटमेंट दे दी जाएगी कई सारे क्वेश्चन के बीच में कि भारत की संविधान सभा ने अपना कार्य करना स्वतंत्रता के बाद प्रारंभ किया, स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। लेकिन ये स्टेटमेंट दे दी जाए कि भारत का संविधान, भारत की संविधान सभा ने भारत की स्वतंत्रता से पहले ही अपना कार्य प्रारंभ कर दिया था, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगी, ये सही हो गई। तो ये पहली बैठक है, पहली चीज जिंदगी में की गई, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो लाइफ में भूलनी नहीं चाहिए और वो जरूरी भी है। आप लोग भी नहीं भूलते अपनी जिंदगी की पहली चीज, है ना, पहली पहली कोई भी चीज। अब वो तुम्हारा दिमाग है, तुम कहां तक दिमाग के घोड़े दौड़ा रहे हो कि पहली चीज कौन कौन सी कहां कहां की है ना। तो जो भी पहली चीज है वो भूलते नहीं, तो यही पहली चीज यहां पर भी इंपॉर्टेंट है, वो याद जरूर रहती है। जैसे आपकी पहली नौकरी, पहली सैलरी, है ना, पहली आपकी सक्सेस, आपकी सफलता, पहली आपकी हार, आपको ठोकर, पहला पहला आपका प्यार, है ना, पहला पहला, ये जरूर याद रहता है इसमें आपको, ये आपको बरसों तक याद रहता है, मरने तक भी याद रहता है कि हाँ पहला वाला प्यार की तो बात ही अलग थी। तो ये पहली बैठक थी, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा। अब मुद्दा क्या था, इस टाइम मुस्लिम लीग पूर्ण रूप से असहयोग करने के मूड में आ चुकी थी। वो इस मामले पे भारत की संविधान सभा का हिस्सा नहीं बन रही थी। उसने कहा कि भाई हम इस बैठक का बहिष्कार करते हैं, हम नहीं बैठेंगे इस बैठक में, ठीक, हमें तो अलग पाकिस्तान बना करके दो, अगर अलग पाकिस्तान नहीं दोगे तो हम संविधान बन नहीं बनाएंगे और ये फिर एक अच्छा संविधान नहीं कहलाएगा, इसमें सबका प्रतिनिधित्व नहीं है, इनको जो करना है करो, हम तो हमारा संविधान बनाएंगे पाकिस्तान। तो उस समय इनकी जिद तो थी, हालांकि प्रारंभ में नहीं मानी गई, तो हम रुक तो नहीं सकते थे। तो भारत के जो कांग्रेस के और जो बाकी अन्य छोटे छोटे ग्रुप और स्वतंत्र नेता थे, उन लोगों ने बैठक में हिस्सा लिया। पहली बैठक के अंदर 211 लोग, 211, 211 सदस्यों ने हिस्सा लिया। सदस्य बहुत संविधान देसी रियासतें, क्योंकि उन्होंने अपने आप को अलग कर लिया, मुस्लिम लीग ने भी अपने आप को कर लिया, तो बहुत सारे सदस्य लगभग लगभग यहां से गायब हुए। 211 सदस्यों ने प्रारंभ किया, हिस्सा लिया, काम शुरू हुआ। ठीक, अब जब काम शुरू हुआ तो यहां पर पिक्चर देखिए, इस पिक्चर को किसी एक महान व्यक्ति हैं, इनके अगर आप पहचान सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए कि ये कौन है। कोई बताएगा कमेंट बॉक्स में कि कौन है?
अच्छा, आप लोगों को टेलीग्राम पे फ्री पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल का नाम है Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला ऑफिशियल। ध्यान रखना ऑफिशियल जरूर लगाना पीछे, क्योंकि उस बाकी टेलीग्राम चैनल फेक हैं या बंद हो चुके हैं। नया टेलीग्राम चैनल यही है जिसपे फ्री पीडीएफ क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा, मेरे से कांटेक्ट कर पाएंगे। Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला ऑफिशियल, इस नाम से सर्च करना। तो ये बहुत सारे लोगों ने, क्या बात है यार, आप लोगों ने तो दिल जीत लिया मेरा, आप लोगों ने तो सही आंसर दिया, बहुत सारे लोगों ने सच्चिदानंद सिन्हा। अब मैं इनकी पिक्चर क्यों लेकर के आऊं यहां पर, तो यहां से भारत की संसदीय व्यवस्था में एक नई प्रणाली या एक नई व्यवस्था प्रारंभ हुई। किस तरीके से हुई समझिए। संविधान सभा तो बन गई, लेकिन संविधान सभा के बनने के बाद संविधान सभा का अध्यक्ष भी तो चुना जाना था। जब तक कि संविधान सभा का अध्यक्ष ना चुना जाए तब तक उसके काम को संभालने के लिए, पहली बैठक का संचालन करने के लिए एक अस्थायी रूप से अध्यक्ष चाहिए होता है। इस तरीके का सिस्टम फ्रांस में था। फ्रांस में क्या होता था कि जो सबसे वरिष्ठ सदस्य होते थे उसको प्रोटेम स्पीकर के रूप में अपॉइंट कर दिया जाता था। तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को भी संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया कि भैया ये टेम्परेरी, ठीक है, ये एक अस्थायी अध्यक्ष है, पहली बैठक की अध्यक्षता करेंगे, जब स्थायी अध्यक्ष आ जाएंगे तो ये छोड़ के चले जाएंगे। ये वाला प्रावधान अब भारत में कहां पर काम आता है? जब भी भारत के अंदर लोकसभा का इलेक्शन होता है, लोकसभा या विधानसभा का इलेक्शन होता है, मैं आपको लोकसभा के माध्यम से समझाता हूं। लोकसभा का जब भी चुनाव होगा ना, नया चुनाव, तो नए चुनाव के बाद क्या होते हैं, जितने भी सांसद जो चुने जाते हैं, जो एमपी हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, जो आपके सांसद हैं, हाथ जोड़ करके आपसे जो वोट मांगते हैं, फोटो खिंचाते हैं इस तरीके से, चलो दिल्ली वगैरह वगैरह, तो वो लोगों की सदस्यता तब तक पूर्ण नहीं होती जब तक वो लोकसभा में जाकर के शपथ ना ले लें अपने पद के लिए, और शपथ लेने के साथ साइन ना कर दे। अब क्योंकि सारे ही लोग नए चुने गए हैं, सारे ही नई लोकसभा आई है, तो ऐसे में उस समय कोई स्पीकर तो होता नहीं है। जो पुराना वाला स्पीकर है वो इसकी अध्यक्षता कर नहीं सकता। तो ऐसे में राष्ट्रपति क्या करते हैं, वो देखते हैं कि जो चुनाव हुए हैं इसमें सबसे सीनियर मेंबर कौन है, वरिष्ठतम सदस्य जिसको थोड़ा एक्सपीरियंस भी हो, उस वरिष्ठतम सदस्य को वो अपने आप शपथ दिलवाते हैं और बोलते हैं कि आप हैं प्रोटेम स्पीकर। उनको क्या बोलेंगे? Pro tem speaker, pro tem speaker, अस्थायी अध्यक्ष। और ये क्या काम करता है? लोकसभा की पहली बैठक की अध्यक्षता करेंगे और उसमें जितने भी सांसद हैं उनको शपथ दिलवाएंगे। शपथ दिलवाने के बाद जो स्पीकर है उसका इलेक्शन कंडक्ट करवाएंगे। जैसे ही स्पीकर अपने पद पर आएगा, इनकी पोस्ट, इनका काम खत्म हो जाता है, स्वतः चले जाते हैं, कुछ लेना देना उसके बाद नहीं होता है। तो ये एक प्रोटेम स्पीकर की जो सिद्धांत था, जो अस्थायी अध्यक्ष का सिद्धांत, वो इधर से उत्पन्न कर, कर गया फ्रांस की तरह। फ्रांस से हमने थोड़ा सा लिया, लेकिन यहां पर पहली बार इसका क्रियान्वयन देखने को मिलता है हमारी संविधान सभा के अंदर। तो ये अस्थायी अध्यक्ष चुने गए। अब जब उसके बाद स्थायी अध्यक्ष की बात आती है, वो बहुत जरूरी है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आपने नाम सुना होगा, ये संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष निर्वाचित हुए। पिक्चर देख लीजिए, इधर आपको दिखेंगे। अब यहां से आपको कई बार कई टेक्निकल सवाल पूछ लिए जाएंगे। टेक्निकल सवाल किस तरीके से पूछे जाते हैं समझिएगा, ठीक है, कि भारत की संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की? सबको लगेगा कि यार संविधान सभा के अध्यक्ष तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, है ना, तो सब उसमें हवा हवाई हो जाते हैं, लेकिन वहां पर फंस जाओगे। सबसे पहले सच्चिदानंद सिन्हा थे, ठीक है। जब राजेंद्र प्रसाद का इलेक्शन हुआ, चुने हुए, निर्वाचित हुए, तब ये स्थायी बने, ठीक है। स्थायी अध्यक्ष पहले थे, ठीक, लेकिन टेक्निकली दूसरे नंबर पर थे। इससे पहले सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर काम कर चुके थे। अब एक इंटरेस्टिंग सी चीज ये हुई कि यहां पर दो उपाध्यक्षों की भी का भी चुनाव किया गया, ठीक है। उपाध्यक्ष दो रहे, कौन रहे इनका नाम जान लीजिए, डॉक्टर एच सी मुखर्जी और वी टी कृष्णमाचारी। यानी कि भारत की संविधान सभा के दो दो उपाध्यक्ष थे, एक उपाध्यक्ष नहीं था, ठीक। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। कई बार आपसे सवाल पूछ लिया जाएगा कि कौन कौन से भारत की संविधान सभा के उपसभापति थे, ठीक है, या उपाध्यक्ष के रूप में निर्वाचित हुए। तो ये दो लोग थे, इनका नाम आपको याद रख लेना है। अब इंपॉर्टेंट एक और चीज पर आते हैं। इंपॉर्टेंट चीज पे क्या आते हैं कि यहां पर एक और पिक्चर देखिए। इस पिक्चर को देखने पर आपको एक और महान व्यक्तित्व का परिचय होगा, बहुत सारे लोगों ने जाना भी होगा, नहीं जाना होगा तो जिन्होंने मेरी अंतरराष्ट्रीय संबंध की क्लास देखी होगी तो वहां पर मैंने बहुत सारी चीजें दिखाई हैं, बताई हैं विदेश नीति के संदर्भ में। जी हाँ, पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनकी ये पिक्चर है सभा को संबोधित करते हुए। किस चीज की है? पहली बैठक हो गई, उसके बाद दौर चलता रहा। 13 दिसंबर 1946 को भारत के संवैधानिक इतिहास में एक बहुत बड़ा मील का पत्थर स्थापित हुआ। एक बहुत महत्वपूर्ण तारीख है 13 दिसंबर। आमतौर पर आपको अपनी वो तारीखें याद होती हैं जो तारीखें आपके खास चाहने वालों की है, है ना, जिनका बर्थडे आता है या बर्थडे के साथ साथ एनिवर्सरी वगैरह आती है, है ना। आजकल लोग तो सालगिरह की बजाय मंथ की सालगिरह, वार महीने महीने भी अपनाते हैं। अरे एक महीना हो गया हमको मिले हुए, बेबी पता नहीं था आपको, हम कितने दिन, एक महीने पहले हमने चाय कॉफी पी थी, उसी से तो दोस्ती हुई हमारी, एक महीना हो गया, चलो केक काटते हैं, है ना। तो उन तारीखों से ज्यादा आपको ये तारीखें याद करने की जरूरत है क्योंकि ये यूपीएससी में आपके काम आएंगी और यहां से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 13 दिसंबर 1946, इस तारीख को याद कर लीजिए। इसको क्या हुआ, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है उन्होंने एक प्रस्ताव पेश किया संविधान सभा के अंदर, और उस प्रस्ताव को कहा जाता है उद्देश्य प्रस्ताव, ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन। अब ये ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन, उद्देश्य प्रस्ताव इतना महत्वपूर्ण क्यों था? वो महत्वपूर्ण इसलिए था क्योंकि इस प्रस्ताव के अंदर हमारे पूरे संविधान का एक लेखा जोखा, एक सार दिया हुआ था कि इस उद्देश्य प्रस्ताव से ये क्लियर हो गया था कि भारत का संविधान किस तरीके से बनने वाला है, किस तरीके के काम करने वाला है और उसके दिशा में भविष्य में क्या-क्या कोशिशें की जा सकती हैं। उसको हम समझ लेते हैं क्या-क्या है। इसको पहली चीज इसने ये कहा कि यह संविधान सभा भारत को एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित करती है तथा अपने भविष्य के प्रशासन को चलाने के लिए एक संविधान के निर्माण की घोषणा करती है। इसका मतलब सिंपल सा था, यह था कि भाई अब भारत अपने डिसीजन खुद ले सकता है और अपने डिसीजन लेने की इनको जो पावर देगा वो कौन देगा? संविधान देगा। और संविधान को निर्माण कौन करेगा? संविधान सभा करेगी। तो इसने ये क्लियर कर दिया कि हम बाहरी बाध्यताओं से मुक्त रहेंगे, स्वतंत्र रहेंगे, आजाद रहेंगे और अपना डिसीजन खुद हम लेते हुए चलेंगे। इसके साथ साथ इन्होंने कहा कि उस टाइम जब हम बात करते हैं, ये मैप देखिए, ये पार्टीशन से पहले का मैप है, प्री पार्टीशन उन्नीस सौ सैंतालीस में जो विभाजन हुआ था उससे पहले। तो उससे पहले आपको देखोगे तो जो पिंक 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 देख रहे हैं ना, गाना आता है ना पिंक पिंक, ये सारे पिंक पिंक कौन है? ये प्रिंसली स्टेट है, ये देसी रियासतें थी। और बाकी जो आप ये दूसरा कलर देख रहे हैं, ये ब्रिटिश भारत यानी अंग्रेजों का जहां पर प्रभुत्व था वो था, और ये विभाजन से पूर्व का वो क्षेत्र था। तो उस टाइम देसी रियासतें भी होती थी, ब्रिटिश भारत के क्षेत्र भी होते थे। तो हमने हमारी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में यह चीज क्लियर कर दी कि भाई जो ब्रिटिश भारत में जितने भी क्षेत्र हैं, जो भारतीय राज्यों में के में शामिल जो क्षेत्र हैं और भारत से बाहर के कोई भी क्षेत्र जो भी इसमें शामिल होना चाहते हैं वो भारत के संघ का हिस्सा है। यानी कि हमने सबको वो दिया कि जो भी भारत में शामिल होना चाहेगा सबका तहे दिल से स्वागत है, आइए भारत का हिस्सा बनिए, भारत का संघ बनाइए। और इसी के बाद इससे संबंधित कई सारे प्रावधान भारत के उसमें आए, ठीक है। अब उसको भी देखेंगे, उसको भी समझाएंगे। उससे पहले अगले पर चलते हैं। संप्रभु स्वतंत्र भारत की सभी शक्तियां एवं प्राधिकार इसके अभिन्न अंग तथा सरकार के अंग सभी का स्रोत भारत की जनता होगी। और ये एक बहुत बड़ी घोषणा थी, एक बहुत बड़ा वो था, क्लियर मैसेज था कि अब दुख भरे दिन बीतो रे भैया, सुख भरे दिन आयो, अच्छे दिन आए, गम भरे दिन चले गए। क्या गम भरे दिन कि अंग्रेजों ने जिस तरीके से प्रताड़ित किया था, जिस तरीके से उत्पात मचाया था, अब उस तरीके का शासन नहीं होगा। अब कोई एक व्यक्ति ऊपर बैठ करके लोगों के ऊपर तानाशाही नहीं चलाएगा। अब तो यहां पर अगर हम बात करते हैं, अब तो यहां पर शासन होगा तो जनता का शासन होगा। भारत की जनता के पास असली शक्ति रहेगी, वो चुनेगी। बेसिकली इससे क्या आया, इससे ये कहना चाह रहे थे कि भारत में लोकतंत्र होगा।
डेमोक्रेसी होगी, लोगों का लोगों के लिए लोगों के द्वारा किया जाने वाला शासन। ठीक है, ये स्टेटमेंट किसने दी? एक एनसीईआरटी है polity की, उसके अंदर इस स्टेटमेंट का जिक्र किया गया है। ठीक है, उस स्टेटमेंट का उत्तर बताइए आप, ये किसने कहा? लोगों का लोगों के लिए लोगों के द्वारा किए जाने वाले शासन को लोकतंत्र कहते हैं। एक बहुत बड़े जाने माने अमेरिका के प्रसिद्ध व्यक्ति थे। इतना हिंट बहुत है, इससे ज्यादा हिंट नहीं दूंगा। अगर इससे ज्यादा जानना है तो एनसीईआरटी की क्लास भी यूट्यूब पर मैंने करा रखी है, मैराथन क्लासेस मिलेंगी, मेरे नाम से सर्च कर लेना, वहां पर जाकर के देख लेना। बाकी आप कमेंट बॉक्स में जरूर यहां पर लिख करके बताएंगे कि कौन कौन थे। ठीक है, तो यहां से डिसाइड हो गया कि लोकतंत्र होगा। एक बहुत अच्छी चीज ये हुई कि अल्पसंख्यक, पिछड़े वर्ग, जनजातीय क्षेत्रों के लोगों को पर्याप्त सुरक्षा प्रदान की जाएगी, क्योंकि हमारा जो स्वतंत्रता का संघर्ष था ना, वो केवल अंग्रेजों को भगाने के लिए संघर्ष नहीं था। हमारे स्वतंत्रता संघर्ष में पूरे भारत के सभी जन समुदायों ने एक साथ मिलकर के संघर्ष किया था। उसका कारण क्या था? उसका कारण यह था कि कांग्रेस के नेताओं ने पूरे भारत के लोगों का आह्वान किया और उनको कहा कि देखो, जात पात, धर्म, भाषा, लिंग, क्षेत्र को छोड़ दो, अगर आजादी चाहिए तो एकजुट हो जाओ, अंग्रेजों के खिलाफ सब लोग मिलकर के संघर्ष करो। जब हम आजाद होंगे तो हम इन जितनी भी सामाजिक कुरीतियां हैं, महिला पुरुष का भेदभाव, जाति का भेदभाव, अस्पृश्यता का भेदभाव, अल्पसंख्यकों के ऊपर होने वाले अत्याचारों का की समस्या, इन समस्या, समस्याओं को जड़ से समाप्त कर देंगे, सबको बराबर अधिकार देंगे। और जिनको भी भय रहेगा कि हमें अधिकार मिलेगा नहीं कि नहीं मिलेगा, उनके लिए विशेष प्रावधान करेंगे। इसलिए भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में संपूर्ण भारत के सभी जाति, धर्म, क्षेत्र, लिंग के लोगों ने संघर्ष, कंधे से कंधा मिलाकर के संघर्ष किया। वो संघर्ष अंग्रेजों से भारत को आजाद कराने का संघर्ष तो था ही, साथ ही महिलाओं को गुलामी से आजाद, पुरुषों की गुलामी से आजाद कराने का संघर्ष था, महिलाओं को बराबरी का दर्जा दिए जाने के लिए संघर्ष था, किसानों का सामंतवाद के खिलाफ किए जाने वाला संघर्ष था, जातियों का जातिगत भेदभाव के खिलाफ किए जाने वाला संघर्ष था। ये सारे संघर्ष थे, उन सबको समाहित कर दिया गया ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में। तुरंत पता चल गया इसी से कि हाँ भाई अब हमारा संविधान तो सेक्युलर बनेगा, बढ़िया बनेगा। ठीक है, अब ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी और बाकी चीजें इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है तो उनको मैंने स्किप कर दिया। ये ध्यान रखिएगा, मैंने आपको बताया था कि क्लास में मैं केवल वही चीजें कराऊंगा जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काम की है, बाकी व्यर्थ की पीएचडी नहीं करेंगे। हाँ, डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन उन चीजों को पढ़ेंगे जो इंपॉर्टेंट है, काम की है, जहां से क्वेश्चन बनेगा, और जो केवल बस एक ऐसे ही हैं जिनसे कुछ लेना देना नहीं है, उनके ऊपर पीएचडी नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए अब क्या होता है, इस प्रस्ताव को 22 जनवरी 1946 को, यहां पर 1946 लिखा हुआ है, इसको थोड़ा सा सही कर लेना, 1947 आ गया, ये मेरी, मेरे टाइपिस्ट ने गड़बड़ कर रखी है यहां पर। ठीक है, ये मेरे टाइपिस्ट ने हिंदी में गड़बड़ कर दी, 1947, ठीक है, यानी कि 22 जनवरी 1947, इस तारीख को भी याद कर लीजिए, इसको सर्वसम्मति से स्वीकार किया गया, ठीक है। और यही वो प्रस्ताव था जिसने भारत के संविधान को स्वरूप दिया, भारत के संविधान के स्वरूप को प्रभावित किया, और इसी प्रस्ताव से भारत की संविधान की प्रस्तावना बनी, प्रियम्बल बनी, उद्देशिका बनी। ये तीनों एक ही चीज है, प्रियम्बल, प्रस्तावना, उद्देशिका। कई बार कई लोग कंफ्यूजन में आ जाते हैं। एक बार एक लड़का मेरे को फोन करके बोल रहा है, सर मैंने प्रस्तावना तो पढ़ ली, लेकिन सर ये उद्देशिका क्या है, सर ये प्रियम्बल क्या है, सर मेरे को समझ में नहीं आ रहा, सर इसमें कंफ्यूजन है। मैंने बोला भाई ये एक ही चीज का नाम है, पर्यायवाची शब्द है और कुछ नहीं है, ठीक है। <laughs> तो भारत की संविधान की जो प्रस्तावना इसी के परिवर्तित रूप से बनी। यहां पर देखिए इस तरह उस टाइम की फोटो मैं आपको लेकर के आऊं, सर्च करके, ऐसे डॉक्यूमेंट होते थे बड़े-बड़े पेज, उनके ऊपर मोहर होना या छपना या लिखना, एक बहुत भारी भरकम डॉक्यूमेंट बनाया जाता था, कोई हल्का फुल्का डॉक्यूमेंट नहीं है। आज के जैसा नहीं है कि आपके पास मोबाइल हुआ, कंप्यूटर हुआ, तुरंत टिक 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 टप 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 करके टाइप करके सारी चीजें डाल दी ना। उस टाइम तो इस तरीके के भारी भरकम डॉक्यूमेंट्स होते थे। तो इसको स्वीकार कर लिया गया, यहां से प्रस्तावना बनी और यहां से प्रीलिम्स का क्वेश्चन बन गया। प्रीलिम्स का क्वेश्चन यह बन गया कि भारत के संविधान की प्रस्तावना के संदर्भ में निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, भारत की संविधान प्रस्तावना, भारत की प्रस्तावना उद्देश्य प्रस्ताव के आधार पर स्वीकार की गई, जिसको डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने प्रस्तुत किया था। दूसरा कथन, भारत की प्रस्तावना डॉक्टर जवाहरलाल, भारत की प्रस्तावना जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव के आधार पर बनाई गई। तीसरा कथन, भारत की प्रस्तावना के लिए वयस्क मताधिकार के आधार पर सार्वजनिक रूप से भारत में प्रत्यक्ष वोटिंग हुई। तीसरा, चौथा कथन कि भारत की प्रस्तावना संविधान सभा के द्वारा स्वीकृत की गई। और इनमें आपको विकल्प दे दिया जाएगा। पहला, केवल एक सही, दूसरा केवल दो सही, तीसरा एक और दो सही, चौथा दो और चार सही। और इसमें आपको आंसर देना है। क्या आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में दीजिए। सब लोगों का कमेंट बॉक्स में आंसर आना चाहिए। और यार लाइक शेयर करते चले जाओ। हमने संविधान की प्रस्तावना बना ली और आप लोग अभी तक लाइक शेयर नहीं कर रहे, हद है यार। लाइक शेयर करो। और हाउस द जोश बताओ, हाउस द जोश, आंसर आना चाहिए हाई सर। एक हाई जोश के साथ बने रहना, लाइक शेयर रुकने चाहिए, एंड तक रुकने। देखिए सच्चा साथी वही है जो अंतिम समय तक साथ दे। तो लंबी क्लास जरूर चलेगी, तो एंड तक बने रहना, टिके रहना, जाना नहीं है। यूपीएससी के एग्जाम के एग्जाम के जो अभ्यर्थी है उसका सबसे बड़ी खासियत यह है कि वो आखिर तक टिकता है, और जो नहीं टिका वो तो फिर चला गया, फिर तो फिर तो एग्जाम भी इसी तरीके से चला। हाई जोश के साथ बना करके रखिए। प्रियम्बल का हो गया आंसर, ठीक है। अब बात आती है कि फिर उसके बाद भारत को आजाद कराने के लिए उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम आता है। इससे क्या-क्या बदलाव हुए थे ये हम पहले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि भारत का विभाजन हुआ, भारत पाकिस्तान बने, दो अलग-अलग देशों का निर्माण हुआ, ठीक है, इस तरीके की चीजें हुई। लेकिन इस अधिनियम से और क्या-क्या परिवर्तन हुए, क्या-क्या बदलाव हुए, उन बातों को समझिए। देखिए, जैसे ही संविधान सभा बनी, उद्देश्य प्रस्ताव आया, गहमा गहमी का माहौल बनने लगा, खास करके देसी रियासतों में। ये जो ये ये फिर से पार्टीशन से पहले का मैप है, पार्टीशन के बाद का नहीं है, तो इसको वैसे ही समझिए कि आजादी से पहले का मैप है, ठीक है। उस समय संविधान से अलग अपने आप को रखने वाली जो देसी रियासतें थी उनमें खलबली मचने लग गई, उनमें भय पैदा होने लग गया यार ये तो हमारे बिना ही संविधान बनाने लग रहे हैं, मुस्लिम लीग को भी नहीं लिया, हमें भी नहीं लिया, हमारा कोई प्रभाव ही नहीं पड़ रहा, हम तो नाराज होकर के बैठे, हम तो राजा महाराज हैं, हम नाराज हैं, लेकिन हमें मनाने ही नहीं आया कोई, संविधान बनाने लग गए। कहीं ऐसा संविधान ना बना दे जिसमें हम राजा महाराजाओं के लिए कुछ ना हो, कहीं हमारे अधिकार ना खत्म हो जाए, मारे जाए। तो चुपचाप धीरे धीरे करके कई सारी देसी रियासतों ने अपने प्रतिनिधि भेजने शुरू कर दिए। कहते हैं ना, मरता क्या ना करता, तो ऐसे ही वो आ गई कि भाई इससे पहले कि एक ऐसा संविधान बने जिसमें राजा महाराजाओं का सम, समूल इतिहास समाप्त कर दिया जाए, हम भी चले जाते हैं, हम भी अपने हक का मांग लेंगे। धीरे धीरे जाने लगे। अब ऐसे में क्या होता है, ये एक पिक्चर देखिए, ये एक और ऐतिहासिक पिक्चर, माउंटबेटन प्लान, तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है, ये तारीख भी याद कर लीजिए। माउंटबेटन प्रस्ताव के माध्यम से भारत का विभाजन स्वीकार किया गया था। आप यहां पर जवाहरलाल नेहरू, मोहम्मद अली जिन्ना, इन सबको देख पा रहे होंगे माउंटबेटन के साथ, ठीक है। अब माउंटबेटन प्लान आ गया, भारत का विभाजन स्वीकार हो गया, यह डिसाइड हो गया कि कौन कौन कितनी देसी रियासतें हैं वो भारत की भौगोलिक सीमा में है और कितनी देसी रियासतें हैं वो पाकिस्तान की भौगोलिक सीमा में है। कुछ को लेकर के कॉन्फ्लिक्ट था, लेकिन पिक्चर जो है वो क्लियर क्लियर हो गई थी ना, धुंधली पिक्चर, तस, धुंधली तस्वीर धीरे धीरे साफ होने लग गई थी। अब जब ये पिक्चर साफ हो गई तब देसी रियासतों को समझ में आ गया कि भाई रहना तो भारत में ही है, ठीक है। अब यहां पर अब हम वो राजशाही वाले ठाठ बाट नहीं कर सकते कि हम राजा हैं, हम नाराज हैं, आओ हमें मनाने के लिए, हमारी मिन्नतें करो तब हम सोचेंगे ना, कोई पूछने वाला भी नहीं था। तो खुद ही करने लगे, क्या करने लगे कि ठीक है भाई हम भी आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, हम भी भेज रहे हैं अपने प्रतिनिधि। तो अधिकतर देसी रियासतों ने अपने अपने प्रतिनिधि को वहां पर नॉमिनेट कर दिया कि ठीक है भाई जाओ, और वो आए, उन्होंने अपनी अपनी सीटें ग्रहण कर ली, ठीक है। मुस्लिम लीग के दो हिस्से हो गए। दो हिस्से कैसे? एक मुस्लिम लीग जो पाकिस्तान के समर्थन में थी और मुस्लिम लीग का ही एक धड़ा जो हिंदुस्तान पाकिस्तान के बंटवारे का समर्थन नहीं थे, जो चाहते थे भारत ही रहे, तो भारतीय हिस्से की जो मुस्लिम लीग के सदस्य थे वो भारत की संविधान सभा में, वो संविधान सभा में शामिल हो गए। ये एक बदलाव यहां पर हुआ। अब उन्नीस सौ सैंतालीस का जो अधिनियम था उसने संविधान सभा की स्थिति में तीन परिवर्तन किए। इससे पहले संविधान सभा एक अलग तरीके से चल रही थी, लेकिन जब आजादी वाला आ गया तो इससे क्या हुआ कि संविधान सभा को पूर्ण रूप से संप्रभु निकाय बना दिया, पूरी तरह से संप्रभु निकाय बना दिया। इसका मतलब ये कि अब तुम्हें किसी भी चीज के लिए किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। ब्रिटेन से पूछ पूछ करके बैठक नहीं करनी, ब्रिटेन से पूछ पूछ करके नहीं करना कि ये जोड़े कि नहीं जोड़े, इसको डालें कि नहीं डालें, नहीं, अपनी मर्जी से अपने देश के विकास के लिए, अपने देश को चलाने के लिए कोई भी प्रावधान हम बना सकते हैं। ये पावर इस अधिनियम से आ गई, पूर्ण संप्रभु निकाय बन गया। इससे पहले पूर्ण रूप से संप्रभु नहीं था, क्योंकि जैसा महात्मा गांधी ने कहा था ना, इसको संप्रभु निकाय नहीं मानते थे महात्मा गांधी उस समय जब संविधान सभा का गठन हो रहा था तब, तो उस टाइम तो बहुत सारी चीजें थी, पूर्ण रूप से संप्रभु नहीं थे। लेकिन अब संविधान सभा पूर्ण रूप से आधिकारिक, ऑफिशियली पूर्ण रूप से वो बन गई, ठीक है, संप्रभु बन गई। इसके साथ साथ इस अधिनियम ने संविधान सभा को बहुत सारी पावर दी। इन्होंने कहा कि भाई आज से पहले जितना भी ब्रिटिश संसद ने कई सारे एक्ट बनाए, ऐसे एक्ट जो आने वाले भविष्य में यूपीएससी की तैयारी करने वाले बच्चों के दिमाग में सरदर्द करेंगे, उनको बहुत दर्द होगा, दुख होगा कि अभी तो ये एक्ट आया था, वो एक्ट आ गया, इस एक्ट में ये क्या, कभी कोई वायसराय बन रहा है, कभी कोई गवर्नर जनरल बन रहा है, कभी कोई भारत का पहला गवर्नर जनरल हो रहा है, कभी कोई बंगाल का गवर्नर जनरल बन रहा है, ये हो क्या रहा है हमारे साथ, है ना। तो हम क्या करते हैं, ऐसे जितने भी एक्ट थे ब्रिटिश भारत में जो बनाए गए एक्ट थे, उन सभी कानूनों को समाप्त कर सकती है भारत की संविधान सभा। ये पावर जो है भारत की संविधान सभा को दे दी, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि भारत की संविधान सभा ब्रिटेन के किसी भी कानून को बदल सकती थी, ठीक, ये चीज हुई। तीसरी चीज जो है वो ये हुई कि संविधान सभा को एक विधायिका भी बना दिया गया। विधायिका मतलब क्यों? क्योंकि भाई संविधान तो बनाओगे, संविधान बनाने में तो टाइम लगेगा ना मेरे दोस्त। संविधान ऐसे थोड़ी है कि आज बैठी संविधान सभा और जाकर के संविधान सभा बना लिया। संविधान सभा बनाने में तो समय लगेगा। जो भी कोई काम अति आवश्यक है उसको करने में समय लगता है, मेहनत लगती है, टाइम लगता है, है ना। तो ऐसे ही उस समय महसूस किया गया कि यार तब तक देश का शासन कैसे चलाओगे, देश के शासन के लिए जो दिन प्रतिदिन के नियम कायदे कानून बनाने हैं वो कैसे करेंगे, वो कौन करेगा? उसके लिए तो विधायिका होनी चाहिए, संसद होनी चाहिए। अब संसद के लिए इलेक्शन कौन करेगा? उस टाइम तो इलेक्शन का कोई ढांचा ही नहीं था, कोई सिस्टम ही नहीं था। कैसा सिस्टम लाए? सिस्टम हैंग करना पड़ेगा, है ना, सिस्टम हैंग हो जाता।
तो इससे पहले कि सिस्टम हैंग हो तो पहले ही संविधान सभा को ही ये पावर दे दी गई। ये कह दिया गया कि भारत की संविधान सभा ही जो है यही विधायिका का भी काम करेगी। इसका मतलब हमारी संविधान सभा को दो अलग-अलग तरीके के काम सौंपे गए। पहला काम जो था वो ये था कि जो आजाद भारत है इसके लिए संविधान बनाए, और दूसरा काम ये था कि देश के लिए आम कानूनों को लागू करे। जब तक कि संविधान हमारा बनकर के तैयार ना हो जाए, संसद अस्तित्व में ना आ जाए, तब तक एक अस्थायी विधायिका के तौर पर काम करती रहे, एक संसद के रूप में काम करते रहे, एक विधायिका के रूप में, लेजिस्लेटिव बॉडी के रूप में भी काम करते रहे। तो संविधान सभा को ये दोनों काम दिए। संविधान सभा ने इन दोनों कामों को अलग-अलग दिन करना था, एक ही दिन एक ही समय ये काम नहीं कर सकते थे। पहले ही डिसाइड किया जाता था कि आज संविधान सभा संविधान सभा के रूप में बैठ रही है, यानी संविधान बनाने का ही काम किया जाएगा। फिर डिसाइड किया जाता था कि आज जो एक विधायिका के तौर पर बैठ रही है, इसका काम कुछ कानून विधि निर्माण करना, लागू करना है जो दिन प्रतिदिन के काम में हेल्प करे। इस प्रकार स्वतंत्र भारत की पहली संसद जो है वो संविधान सभा बनी। और यहां से एक तकनीकी प्रश्न निकल करके आ जाता है, और उस तकनीकी प्रश्न का नाम है जो आपसे पूछेंगे कौन, बस वाले अंकल। बस वाले अंकल याद है? नहीं याद है तो क्लास की स्टार्टिंग देख लेना कि कौन से वाले बस वाले अंकल की बात मैं कर रहा हूं। हो सकता है वो ट्रेन वाले अंकल भी हो, ठीक है, या हो सकता है कि आपके कोई रिश्तेदार हो, ठीक, वो आपसे इस तरीके का सवाल पूछेंगे, बता बेटा आजाद भारत की पहली संसद किसको कहा जाता था? कौन भारत की पहली संसद बनी, कब बनी? ठीक है, तो आपको उनके आंसर, उत्तर का, सवाल का जवाब देने के लिए उत्तर तैयार रखना है। स्वतंत्र भारत की पहली संसद भारत की संविधान सभा ही थी, ठीक है। यहां से एक प्री का क्वेश्चन और आपका यहां पर बन गया। चलो अब आगे चलते हैं। अब आगे चलने से पहले इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज, इंपॉर्टेंट चीज क्या, इस चीज को समझिए। संविधान सभा की बैठक दो तरीके से होती थी, मैंने आपको बताया, एक संविधान सभा के रूप में और एक विधायिका के रूप में। तो इसके अध्यक्ष भी तो अलग-अलग होंगे, दो अलग-अलग काम के लिए दो अलग-अलग अध्यक्ष बनाए गए। जब भी भारत का संविधान बनाने के लिए संविधान सभा की बैठक होती तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके अध्यक्ष होते थे। और जिस दिन विधायिका के तौर पर, यानी कि दिन प्रतिदिन के कानूनों को लागू करने के लिए, बनाने के लिए संविधान सभा बैठती, तो उसके अध्यक्ष होते थे जीवी मावलंकर, ठीक है, जीवी मावलंकर। इनके लिए मैंने आपको पिक्चर्स लाया हूं, ये आप पिक्चर देखिए, यहां पर इन पिक्चर्स को देखिए, आपके लिए ढूंढ करके लाया हूं बढ़िया से। जब भी संविधान सभा के रूप में बैठक होती इसके अध्यक्ष होते थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो ऊपर बैठते थे, हो सकता है आपको दिख ना रहा हो, पिक्चर जो है छुप गई। ये हैं जीवी मावलंकर। जब भी विधायिका के तौर पर बैठक होती थी तो जीवी मावलंकर जो है ये अध्यक्षता करते थे, ठीक है। तो इस तरीके से सवाल यहां पर भी बन जाएगा आपसे, इस चीज को ध्यान रखना, प्री के अंदर इस तरीके के सवाल बहुत पूछ लिए जाते हैं। अब भारत की जो संविधान सभा थी वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक दोनों रूपों में कार्य करती रही। इस समय संविधान का निर्माण का कार्य पूरा हो गया। हमारा संविधान बनने का पूरा कार्य जो है वो समाप्त हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इस दिन को हमारे संविधान को हमने क्या किया, अडोप्ट किया, अपनाया, ठीक है, संविधान को अपनाया। मुस्लिम लीग के जो सदस्य थे, जो पाकिस्तान से संबंधित थे, पाकिस्तान के क्षेत्र में थे, वो भारतीय संविधान सभा से अलग हो चुके थे, वहां चले गए थे। माउंटबेटन योजना के कारण जो पहले जो कैबिनेट मिशन ने संख्या तय की थी संविधान सभा की 389, वो 389 की संख्या अब कम हो गई, कम होकर के 299 आ गई, 299 हो गई, ठीक है। बाकी कहां चले गए, पाकिस्तान में। जो देसी रियासतों के लिए तिरानवे सीटें की गई थी वो 70 हो गई, ठीक है। देसी रियासतों की सीटें कितनी होगी, 70, 70 होगी तिरानवे से। प्रांतियों की दो सौ छियानवे से दो सौ उनतीस हो गई। ये इतिहास के लिए ठीक है, polity के लिए अगर आप स्किप भी कर दोगे चलेगा, लेकिन एक बार फिर भी अड़ोस पड़ोस में हवाबाजी, हवा बनाने के लिए, हरियाणा में बोलते हो टोरा मारने के लिए, छोरे टोरा मार रहे है, है? अपनी बड़ाई कर रहे हो, मतलब अपने बहुत ज्यादा हवाबाजी करते हैं ना कि देखो मेरे को तो ये भी पता है वो भी पता है सब कुछ, तो उसके लिए याद कर सकते हो। बाकी इतना इंपॉर्टेंट जो है वो था नहीं। फंक्शंस जो है इंपॉर्टेंट है, फंक्शंस क्या है उसके ऊपर आ जाते हैं, क्या क्या काम किए इसने, ठीक है। हमारी संविधान सभा ने ये दो काम तो आपने जान लिए कि संविधान का निर्माण किया और कानूनों का निर्माण किया, एक विधायिका के रूप में भी काम किया, ठीक। उसके अलावा कई और इंपॉर्टेंट काम भी किए थे। उन इंपॉर्टेंट कामों को जानने के लिए पहले आप हाउस द जोश का आंसर देंगे, लाइक शेयर करेंगे पहले और हाउस द जोश का आंसर देंगे। हाउस द जोश, हाउस द जोश आंसर आना चाहिए। हाई सर आंसर यार, हाई जोश के साथ दो, हाई सर आंसर बोलो। आप लोग कई बार पता नहीं क्या ही करते हैं, आंस-, आंसर नहीं देते, दिल बहुत दुखता है फिर हमारा, है। बहुत बढ़िया, इसी तरीके से हाई जोश रखें।
ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। लाइक शेयर करते चले जाएं, हाई जोश रखें। अब संविधान सभा ने क्या क्या काम किए, इन कामों को देख लेते हैं। सबसे पहला काम इन्होंने किया कि आप ये पिक्चर देखेंगे, इन पिक्चर को देख करके समझ में आ जाएगा। सबसे पहले तो क्या किया, उन्नीस सौ उनचास में, मई उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का सत्यापन किया। राष्ट्रमंडल अब क्या है, अब ये चीज समझिए। राष्ट्रमंडल ऐसे देशों का समूह था जो अंग्रेजों के गुलाम रहे थे और जो अंग्रेजों से आजादी पा चुके थे। अब ऐसे समूह का हिस्सा भारत क्यों बना, भारत की संविधान सभा ने इसको अथोराइज क्यों किया, सत्यापित क्यों किया? उसका कारण था, दो कारण थे। भारत की संविधान सभा ने इस संघ को, इस गुट को, इस ग्रुप को, इस समूह को दो अलग नजरियों से देखा। पहला तो एक तो इसमें क्या था कि ये उपनिवेशवाद से आजादी का प्रतीक था, स्वतंत्रता का प्रतीक था, क्योंकि सारे अंग्रेजों की गुलामी से आजाद हुए थे, तो उपनिवेशवाद की समाप्ति का एक प्रतीक। दूसरा, इन सभी देशों के ऊपर क्योंकि अंग्रेजों ने शासन किया था तो वहां की शासन व्यवस्था एक जैसी सी थी, जैसी भारत की शासन व्यवस्था थी लगभग लगभग मिलती जुलती वैसी वहां पर भी थी। तो एक सामूहिकता की भावना थी, एक दूसरे के साथ मिलकर के विकास करने की भावना थी, उन सबको आधार मानते हुए हमने राष्ट्रमंडल की सदस्यता को सत्यापित किया। अब दूसरा यहां पर देखिए, हमारा देश का झंडा है ना, सलाम सैल्यूट, ये झंडा इसको अपनाया कब गया? हमारे संविधान सभा ने इसको अपनाया। कब अपनाया? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज, हमारा तिरंगा झंडा, इसको अपनाया गया। गाना भी है ना इनके ऊपर, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा। तो ये हमारे देश का राष्ट्रीय गौरव संविधान सभा ने ही अपनाया 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। जी हां, तारीख बिल्कुल सही बता रहा हूं, आजादी से पहले का हमने इसको अपना लिया। विजय, हम आजादी मिलने से पहले ये चीज हमने डिसाइड कर ली। अब उसके बाद जब संविधान बनकर के रेडी हो जाता है तो जनवरी 1950 के महीने में संविधान सभा कई सारे काम करती है। कौन कौन से काम करती है इसको समझ लेते हैं। आपको पिक्चर देख करके समझ में आ गया होगा कि राष्ट्रीय गान को 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया। अब यहां पर राष्ट्रीय गान और राष्ट्रीय गीत दो चीजें हैं, उनके अंदर कंफ्यूजन में मत आना। राष्ट्रीय गान अलग है, राष्ट्रीय गीत अलग है, दोनों को सेम ही तारीख, एक ही तारीख 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया। पर राष्ट्रगान कौन सा है वो आपको पता होना चाहिए, और आप इतने सक्षम होने चाहिए कि आपको यह पता रहे। आप में से कोई आवाज आ रही है?
ठीक है, सब लोगों को राष्ट्रगान तो आता होगा, आता है कि नहीं आता? मैं आपके लिए एक अनुवाद करके बता देता हूं, गाने की तो मेरी आवाज अभी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैं आपके लिए अनुवाद करके बता देता हूं कि किस तरीके से हम गाते हैं। बावन सेकंड के अंदर आपको पूरा करना होता है ना, याद है कि नहीं? मैं आपके कमेंट देख रहा हूं, आता है तो उस राष्ट्रगान को एक बार मन से याद कीजिए। मैं चाहता हूं एक बार सारे लोग खड़े हो जाएं, कोई सो रहा है, कोई बैठ रहा है, कोई बाथरूम में है, कोई नहा रहा है, कोई खाना खा रहा है, एक बार खड़े होकर के ईमानदारी से थोड़ा सा जज्बे के साथ राष्ट्रगान का एक बार उच्चारण कीजिए, मन मन में कर लीजिए चाहिए। मैं आपके लिए अनुवाद कर देता हूं, बोल करके बता देता हूं, आपको पता हो तो, है ना। मैं भी सीधा खड़ा हो जाता हूं, ध्यान रखिएगा हम ऑफिशियली नहीं गा रहे, लेकिन मैं आपको उसका एक पूरी वो बता देता हूं कि राष्ट्रगान में क्या क्या है। कहते हैं ना, जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंग, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा, तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मांगे, गाहे तब जय गाथा, जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। ये एक वो है, हमने अभी ऑफिशियली नहीं गाया, लेकिन ये जब ऑफिशियली गाते हैं तो ये इसके वर्ड्स होते हैं जो आपको याद होना चाहिए। एक भारतीय नागरिक होने के नाते आपको इस चीज के बारे में जानकारी होनी चाहिए। मैं आपके कमेंट भी देख रहा था यहां पर कि कितने लोग हैं जो यहां पर जनगण मन को जानते हैं, ठीक है। और उसके बाद लास्ट में हम दो तीन चीजें भी बोलते हैं। देखिए मेरा एक एनजीओ है, उनमें मैं कुछ स्लम के बच्चों को पढ़ाता हूं, उनको गोद लिया हुआ है मैंने, और उनको मैं एजुकेट भी करता हूँ, और भी चीजें देखते हैं। वहां पर हम रेगुलर इस तरीके की एक्टिविटी करते हैं, और जब भी खत्म होता है तो वहां पर बहुत सारे बच्चे उन बच्चों से ही हमें बुलवाते हैं। तो बच्चे बोलते हैं जैसे ही खत्म होगा राष्ट्रगान तो तुरंत एक दो बच्चे हैं जो बहुत आ, उनके साउंड स्ट्रोंग है, तो वो बोलेंगे भारत माता की जय, है ना, जय हिंद, है ना, जय जवान जय किसान, हिंदुस्तान जिंदाबाद, है ना। ये अलग अलग तरीके की चीजें हम लोग बोलते हैं, क्योंकि उस टाइम माहौल ऐसा बन जाता है ना, एकदम देशभक्ति की भावना से ओतप्रोत हो जाता है इंसान, बिल्कुल पूरा का पूरा, ठीक। तो उस तरीके की चीजें। तो अब आपको एक चीज याद होगी कि आपका कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि राष्ट्रगान क्या था और राष्ट्रगीत क्या थी, ठीक है। तो राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत दोनों के बीच में अंतर रहेगा। राष्ट्रगान जनगण मन और राष्ट्रगीत वंदे मातरम, ठीक है। अब राष्ट्रगीत क्या थे? वंदे मातरम। यहां से सवाल बहुत सारे आ जाते हैं और सवाल पूछे भी जाते हैं, ये आपको ध्यान में रखते हुए चला आना है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं अगले उसके ऊपर।
यहां पर एक बार फिर से पिक्चर देखिए, ये काम भी किया। भारत के पहले राष्ट्रपति उनको चुनने का काम भी संविधान सभा ने किया। 24 जनवरी को ही 1950 के दिन राष्ट्रगान अपनाया, राष्ट्रगीत अपनाया, भारत के पहले राष्ट्रपति को भी चुना। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। पिक्चर देख लीजिए साइन करते हुए यहां पर। तो भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने। इसी के साथ यहां पर बैठक देख लीजिए। इस बैठक को देखने से आपको एक फैक्चुअल क्वेश्चन याद आएगा। फैक्चुअल क्वेश्चन क्या? ये फैक्चुअल क्वेश्चन आपको याद तो रहना ही चाहिए, क्योंकि इस तरीके के सवाल यूपीएससी के साथ साथ स्टेट पीसीएस या बाकी एग्जाम्स में भी पूछ लिया जाता है। लेकिन आमतौर पर आपको एक भारतीय होने के नाते इतना पता होना चाहिए, नहीं तो जो बस और ट्रेन वाला जो वो है ना, आ, बस और ट्रेन वाला जो आपका वो होता है आ, अंकल, बस और ट्रेन वाले अंकल, वो ऐसे सवाल पूछेंगे तो फिर फंस जाओगे। संविधान सभा ने संविधान कितने दिनों में बनाया, कितने साल लगे, तो आपको पता होना चाहिए कि दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन। ठीक है, मैं यहां पर दिखा देता हूं, दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन। सब लोग कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएंगे ये वो टाइम था, ये समय था जो हमारे संविधान को बनाने में संविधान सभा को लगा। कुल ग्यारह बैठकें हुई, ठीक है, टोटल ग्यारह बैठकें जो है वो ही हुई थी। अब इतना लंबा समय क्यों लगा? तो इतना लंबा समय इसलिए लगा कि भाई हम किसी छोटे मोटे देश के लिए, इत्तू से देश के लिए तो संविधान बना नहीं रहे। और भारत एक ऐसा भी देश था जिसमें डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा, विविधताओं का देश, तो ऐसे विविधताओं वाले देश के लिए सभी को बराबर अधिकार मिले, सबको उसमें समाहित किया जाए, एक अच्छा संविधान बनाने में समय तो लगता है। देखो कहते ना कि प्यार का पहला पत्र लिखने में समय तो लगता ही है, सच्चे प्यार का। हाँ वो अलग बात है कि आजकल के तुम लोगों का में हो सकता है बहुत सारे लोग बड़े फास्ट फॉरवर्ड हो, उनको इतना टाइम वो ऐसे रहोगे नहीं सर हम तो आज तुरंत मैसेज टाइप कर देते हैं आई लव यू. और होते भी ऐसे लोग, सच में होते हैं कई सारे लोग कमेंट बॉक्स में एक दूसरे को परेशान कर रहे होते हैं। यहां पर कोई लड़की की प्रोफाइल बना करके कोई आ जाएगा और उसमें किसी हीरोइन या किसी मॉडल की फोटो लगा करके, कोई लड़का ही होगा चाहे वो, प्रोफाइल बना करके यहां पर सबको हाय हेलो एवरीवन कर देगा, एक दो बार बात कर लेगा और वहीं कुछ लोग धराशायी हो जाएंगे और धराशायी होकर के चैट में बोल देंगे आई लव यू, है ना। वो वाला सच्चा प्रेम नहीं है, वो अलग किस्म का प्रेम है जो आपका है, ठीक है। मैंने तो कई सारे ऐसे को मतलब ऐसे ऐसे महानुभव देखे कि एक व्यक्ति का कमेंट देखा मैंने, उसमें क्या हुआ, एक मैंने मेरे फेसबुक पे पोस्ट डाला हुआ था यूपीएससी से रिलेटेड, ठीक, और उस पोस्ट को एक बच्चे ने रीशेयर किया, शेयर कर लिया। शेयर करने के बाद उसके नीचे मेरी बहन ने शायद कुछ ऐसे कमेंट लिखा उनको लेकर के कि हाँ ये चीज सही है, इस तरीके से चीजें होनी चाहिए।
तो एक तरफ तो उसने यूपीएससी से रिलेटेड पोस्ट शेयर किया और उसके बाद जैसे एक लड़की ने कमेंट किया तुरंत उसके नीचे लिख दिया आप कहां से हो, किधर से हो, ठीक है, रिप्लाई नहीं आया तो मैसेंजर के अंदर आकर के मैसेज करने लग रहे, और मैसेंजर के अंदर hi hello how are you I love you. बोलो भाई, मेरी बहन ने मेरे को दिखाया तो मैंने देखा हंस हंस करके कि भाई ये तो बड़ा खतरनाक मामला है, ऐसे तो कैसे काम चलेगा देश का। <laughs> ठीक है, तो वो स्थायी नहीं है चीजें, लंबे समय के लिए जो टिकती है ना स्थायी, उन्हें टाइम लगता है, समय लगता है। इसलिए हमारे संविधान को बनाने में समय लगा। क्यों लगा? क्योंकि हमने जितने भी विश्व के जो प्रमुख संविधान थे, जितने भी बड़े बड़े संविधान थे, लगभग साठ देश जो हमसे पहले संविधान बना चुके थे, उन देशों के संविधान को हमने ऑब्जर्व किया, अच्छे से स्टडी की, उनको एक एक करके खंगाला, उनमें देखा कि भाई क्या काम की चीज है जो हम ले सकते हैं और क्या ऐसी चीज है जो जिसको छोड़ दिया जाना चाहिए, जो हमारे काम का नहीं है। ठीक, तभी तो अच्छा संविधान बनेगा, है ना। दूसरों के एक्सपीरियंस से सीख लो। तो हमने ये सीखा, इसलिए समय लगा। उस टाइम चौसठ लाख रुपए लगे, खर्च हुए। चौसठ लाख आज के टाइम में आपको ज्यादा ना लगे, लेकिन उस टाइम के हिसाब से बहुत ज्यादा थे। लेकिन क्योंकि इतना लंबा समय चला और इतना अच्छा संविधान बना तो ये जायज था, खर्चा अधिक नहीं हुआ था। अब संविधान सभा की जो अंतिम बैठक थी वो हुई चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। ठीक है, ये लास्ट एंड फाइनल बैठक थी। इसके बाद क्या हुआ, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमने संविधान को लागू कर दिया और उस दिन से क्या हो गया, भारत में गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। ठीक है, भारत में गणतंत्र दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि उस दिन हमने संविधान को लागू किया। बना कब, बन करके रेडी कब हो गया, अपनाया कब, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। लागू कब किया, दो महीने बाद। कब, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। दो महीने का टाइम क्यों लिया, उसके पीछे की स्टोरी भी बताऊंगा। ठीक है, लेकिन उससे पहले आप समझिए कि जब उन्नीस सौ इक्यावन बावन में जो हमारे आम चुनाव हुए, उसके बाद जो नई संसद बनी, निर्वाचित संसद, उससे पहले भारत की अंतरिम संसद के रूप में काम करती रही संविधान सभा। संविधान सभा के रूप में उसका कार्यकाल और काम समाप्त हो गया। ठीक है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास के बाद से उसने इंटरिम संसद, अंतरिम संसद के रूप में काम किया देश की शासन व्यवस्था को चलाए रखने के लिए। ठीक है, इस चीज को समझते हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं। उस कहानी के ऊपर जाने से पहले संविधान सभा की कुछ समितियां थी। अब यहां पर छोटी समितियां और बड़ी समितियां दे रखी हैं। छोटी समितियां यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काम की नहीं है, बड़ी समितियां यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काम की हैं। यहां से सवाल पूछ लिया जाएगा, तो मैं आपको केवल बड़ी समितियों के ही नाम समझाऊंगा। ठीक है, आठ अगर हम बात करते हैं तो आठ बड़ी समितियां थी। अब ये समितियां क्यों थी? क्योंकि सारा काम एक साथ सब मिलकर के तो नहीं कर सकते थे, काम को डिवाइड कर दिया जाता है कि नहीं कर दिया जाता। जैसे आप लोग घर पर होते हैं, घर पे आप कोई भी चीज करते हैं तो आपका काम डिवाइड होता है कि नहीं? कैसे डिवाइड होता है? जैसे कि मान लीजिए घर पे चार पांच लोग हैं, ठीक, अब सभी लोग घर में खाना बनाने लग जाएं तो कैसे काम चलेगा? नहीं होगा।
उल्टा पुल्टा बनेगा, कोई किस तरीके का बनाएगा, कोई किस तरीके का बनाएगा। हो सकता है तो ये खाना बनाने की ज़िम्मेदारी आपके पापा को दे दी जाए कि हाँ भैया पापा बनाएँगे खाना, पापा बड़ा टेस्टी खाना बनाते हैं, तो वो उनकी ज़िम्मेदारी होगी। और वो अपने खाना बनाने में अपनी हेल्प करने के लिए हो सकता है कि अपनी बेटी को या बेटे में से किसी को रख ले, मान लेते हैं कि अपनी बेटी को रख लिया, तो वो उनकी एक समिति बन गई, छोटी समिति, कि हाँ भैया इनका काम है खाना बना करके देना, अच्छा खाना बना करके देना, वो देंगे। विशेषज्ञता आ गई, बाकी लोग उसमें सलाह मशविरा दे सकते हैं लेकिन घुसेंगे नहीं, तो वो अपना काम करेंगे। वहीं दूसरी तरफ सफाई की बात आए कि घर में पोछा कौन लगाएगा, झाड़ू कौन लगाएगा, तो उसके लिए हो सकता है कि जिम्मेदारी दे दी जाए कि हाँ भाई घर का लड़का है, लोंडा है, बड़ा पहलवान है, बॉडी सोडी बना रखे, चल जिम करता है, यहीं जिम कर, यहीं लगा पोछा, यहीं लगा झाड़ू, ये तेरी जिम्मेदारी। और हो सकता है वो अपने इस काम में अपनी मम्मी को सहभागी बना ले या अपने भाई को या बहन को, किसी को भी सहभागी बना ले। तो एक तरीके से वो उनकी समिति होगी, सफाई समिति, जिसका काम है घर को साफ रखना। और ये सफाई समिति बड़ी खतरनाक होती है घर के अंदर। अगर मम्मी ने पोछा लगाया हुआ है, ठीक है, और गीला गीला है, या घर में किसी ने भी पोछा लगाया, इवन हमारी घरेलू सहायिका जो हमारे घर में थोड़ा हेल्प करती है काम में, उन्होंने भी पोछा लगाया है, और मैंने तो अपने एक्सपीरियंस किया खुद कई बार, और मैं काम काम के चक्कर में जल्दी जल्दी में गलती से गीले, उस गीले पोछे वाली जगह पे अपना पैर चल रख दूँ या चप्पल के साथ चला जाऊँ, और जैसे मेरे को रियलाइज हुआ अरे यार ये क्या हो गया, और फिर जैसे मैं नजर घुमा करके ऐसे देखूँगा मम्मी की तरफ या जिसने भी पोछा लगाया उसकी तरफ, उसकी नजरें मेरे की तरफ ऐसे चल रही होती है, और ऐसे मतलब अभी अभी बस बम विस्फोट हो जाएगा, अभी आ करके झाड़ू उठा करके पीट देंगे, इतने खतरनाक। और भाई उस टाइम इतना डर लगता है, चुपचाप दबे पैर निकल लेते कि हाँ हाँ चलो जा रहे हैं, है ना। <laughs> तो, तो समितियों का काम यह था कि काम का बंटवारा हो जाता है विशेषज्ञता के साथ, वो बेहतर तरीके से काम कर लेती हैं। तो यहां पर आठ समितियां बनाई गई थी अलग अलग कामों के लिए, अलग अलग चीजों के लिए। इनके अध्यक्ष मैं नाम बता देता हूं, जो संघ शक्ति समिति थी जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे, संघीय संविधान समिति जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे, संविधान प्रांतीय संविधान समिति सरदार पटेल अध्यक्ष थे, प्रारूप समिति डॉक्टर बी आर अंबेडकर अध्यक्ष थे। सबसे इंपॉर्टेंट समिति जो है इसमें प्रारूप समिति ही थी। तो इनके नाम आप एक बार रट लीजिए, आपको रटना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें कुछ ज्यादा डिटेल में जाने का है नहीं, फैक्चुअल क्वेश्चन आते हैं तो फैक्चुअल क्वेश्चन के लिए आपको याद होना चाहिए। मौलिक अधिकार अल्पसंख्यक जनजातीय बहिष्कृत क्षेत्रों के लिए सलाहकार समिति के अध्यक्ष सरदार पटेल। यहां पर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि यूपीएससी में कई बार इस तरीके की समिति पूछ ली जाती है, तो मैक्सिमम लोग यहां पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर का नाम ले लेते हैं, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिए क्योंकि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने बहुत महत्वपूर्ण काम किया था, लेकिन यहां पर जो है सरदार पटेल इसके अध्यक्ष थे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर नहीं थे, ठीक है। और जब भी अगर हम बात करते हैं प्रक्रिया नियम समिति, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उसके अध्यक्ष थे। राज्यों के लिए समिति, राज्यों से समझौता करने वाली समिति, जैसे ये नाम आएगा सबके दिमाग में आएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। गलत नहीं थे, जवाहरलाल नेहरू थे इसका करेक्ट आंसर। क्यों दिमाग में ये ख्याल क्यों आता है? ये ख्याल इसलिए आता है क्योंकि सबने इंटीग्रेशन पढ़ा हुआ है, भारत का एकीकरण नहीं पढ़ा हुआ तो मैं पढ़ाऊंगा इसके चैप्टर नंबर छह में जब आऊंगा तब। यूट्यूब पर भी मैंने वैसे पढ़ा रखा है भारत का एकीकरण, देसी रियासतों की समस्या मेरे नाम से सर्च कर लेना। तो सबको पता है कि देसी रियासतों के भारत में विलय में बहुत बड़ी, सबसे बड़ी भूमिका सरदार वल्लभ भाई पटेल ने निभाई। तो सब लोग उसको इससे जोड़ लेते हैं कि राज्यों के लिए समिति, और सबके माइंड में वही चल रहा होगा कि हाँ सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये गलती नहीं करना, जवाहरलाल नेहरू है। तो ये दो तीन समितियां जिसमें आप कंफ्यूज हो जाओगे, कंफ्यूजिया जाओगे, ठीक है। तो वो कंफ्यूजियाना नहीं है, यूपीएससी यहीं से आपको फंसाएगा। तो आपको इनके बारे में पक्की नॉलेज होनी चाहिए, पक्के से समझ होनी चाहिए क्या है। संचालन समिति, स्टीयरिंग कमेटी जिसको बोलते हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके अध्यक्ष थे। ये कुछ समितियां थी, छोटी समितियों को इतना इंपॉर्टेंट है नहीं तो उनको हम नहीं देखेंगे। हम बात करेंगे प्रारूप समिति की, ड्राफ्टिंग कमेटी की बात करेंगे, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी जो थी वो ड्राफ्टिंग कमेटी थी। आप लोग है कि नहीं यहां पर जिंदा मेरे साथ, जीवित हैं? जीवित हैं कि नहीं? तो जीवित है तो आंसर देंगे हाउस द जोश का, हाउस द जोश आंसर आना चाहिए हाई सर, हाई जोश का आंसर आना चाहिए। और लाइक शेयर रुकने नहीं चाहिए, लाइक शेयर ठोकते चले जाओ, करते चले जाओ, लाइक शेयर नहीं रुके। और आपको पता है मेरा रेफरल कोड क्या है? आप सब लोग यहां पर हैं, अगर आप डिटेल में स्टडी करना चाहते हैं ना, अनअकैडमी का कोर्स लेना चाहते हैं, तो उसको लेते टाइम डिस्काउंट के लिए एक रेफरल कोड यूज किया जाता है। उस रेफरल कोड का नाम है, मैं आपको बता देता हूं, उसको हम बोलते हैं कोड टू सक्सेस या मैजिकल कोड। ये है L Y L I V E, L Y live, ये रेफरल कोड है। इसको अप्लाई कर दिया तो समझना आपकी सफलता की रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं लूंगा। फीस में डिस्काउंट भी मिलेगा और आपको एग्जाम पास होने तक गाइड भी करूंगा। सारे दोस्त एक बार रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में मेरा रेफरल कोड लिख करके बताएं, L Y L I V E. Unacademy पर जब भी कोर्स लेंगे इस कोड से लेना, डिस्काउंट भी होगा, पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी, एग्जाम पास होने तक गाइड करूंगा वन ऑन वन, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट टीचर की गाइडेंस होती है, तो कहीं से भी कॉल आए तो उनको बोलना है कि भाई ललित सर के कोड से लेना है, हमें तो एल वाई लाइव से लेना है, ठीक है। आपको पूरी हेल्प हम करेंगे। क्लास अच्छी लगे लाइक शेयर कीजिए दबा करके। चलिए जी, प्रारूप समिति के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। सबसे महत्वपूर्ण समिति थी, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसका गठन हुआ, ठीक है। इसको जिम्मेदारी दी गई कि भारत के संविधान का ड्राफ्ट तैयार करो, प्रारूप तैयार करो, क्योंकि एकदम से तो पूरा संविधान नहीं बना सकते ना, पहले उसकी कुछ कुछ चीजें बनाई जाती है, ड्राफ्टिंग की जाती है, कुछ कुछ चीजों को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ढूंढी जाती है, फिर उनके ऊपर चर्चा विचर्चा करके उनको और ज्यादा सुधारा जाता है। तो इस तरीके से संविधान का मसौदा तैयार करने, प्रारूप तैयार करने के लिए यह समिति बनाई गई। सात इसके अंदर सदस्य थे। सात सदस्यों का नाम आपको याद होना मैंडेटरी है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर, मैं आपको बता देता हूं, N Gopal Swami Iyengar, Alladi Krishna Swami Iyer, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, ये यहां पर नाम है। इसके बाद दो जो नाम है उन दो नामों में थोड़ा सा आपको टेक्निकलिटी देखने को मिलेगी। इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते तो ले लीजिए, आपको नाम सात तो याद होने चाहिए। एक थे A N Madhav, sorry A N Madhav नहीं, एन माधव राव थे, सॉरी वो गलती से निकल गया मुंह से। एन माधव राय जो राव थे, उनसे पहले एक और सदस्य थे जिनका नाम था B L Mitra. B L Mitra वो प्रारूप समिति के सदस्य थे, लेकिन उनकी हेल्थ इश्यूज थोड़े ज्यादा थे, स्वास्थ्य खराब रहता था, दिक्कत होती थी, तो वो सही तरीके से सक्रिय रूप से भागीदारी नहीं कर पाते थे। तो वो इतने नैतिक थे कि उन्होंने खुद त्याग पत्र दे दिया कि देखो भाई मैं सही सही रूप से भागीदारी नहीं कर पा रहा, मेरा रोल, मेरे, मैं सही भूमिका के साथ न्याय नहीं कर पा रहा हूं, तो मेरी जगह कोई सही व्यक्ति आए। तो बी एल मित्र की जगह फिर एन माधव राय आए। तो उस समय का आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उस समय के राजनेताओं का नैतिक चरित्र कितना अधिक था। आज के टाइम में तो कितना भी मामला गड़बड़ा हो जाए, कुछ भी कर दो, राजनेता इस्तीफा नहीं देंगे, ठीक है। हर पार्टी, हर पॉलिटिशियन एक दूसरे के खिलाफ लड़ने झगड़ने आ जाएंगे, लेकिन जिम्मेदारी कोई नहीं लेगा, सब आपस में सभी का एक जैसे हाल हो जाता है। लेकिन उस समय की नैतिकता देखिए कि केवल इस चीज से कि भाई मेरे, मैं अपनी पर ड्यूटी परफॉर्म नहीं कर पा रहा तो मेरे को हट जाना चाहिए, इतनी ज्यादा आप देखो गुणवत्ता वो आज के समय में देखने को नहीं मिलती है, ठीक है। आजादी के बाद धीरे धीरे पतन होता चला गया, 1955-50 के बाद ही फिर मामला, 1960 के बाद से तो मामला एकदम बिल्कुल गड़बड़ सा होता चला गया। फिर तो एकदम बहुत ही सत्ता के लिए संघर्ष हो गया बस, देश के विकास के से ज्यादा वहां पर बहुत सारे लोग आपस में उलझ जाते थे। चलो जो भी था बहरहाल इसको छोड़ देते हैं। एक और व्यक्ति थे जिनका नाम था टी टी कृष्णामाचारी, ठीक है, टी टी कृष्णामाचारी। इन्होंने डी डी पी खेतान नाम के एक व्यक्ति थे जो संविधान सभा की प्रारूप समिति के ओरिजिनल सदस्य थे, उनकी डेथ हो गई, तो उनकी डेथ के बाद उनकी जगह ली। तो ये बेसिकली सात सदस्य माने जाते हैं जो संविधान सभा के थे। इनकी पिक्चर भी मैं लाया हूं, यही नहीं रुको, वो आता ना मीम, और यही नहीं रुको अभी तो और बाकी है, तो बाकी क्या पिक्चर देख लो। ड्राफ्टिंग कमेटी के सदस्य थे, ठीक है, यहां पर आपको देखने को मिलेंगे प्रारूप समिति के सदस्य। आप हिस्टोरिकल पिक्चर है, इसको देख लीजिएगा, ठीक है जी। चलो अब आ जाते हैं आगे, यहां की बात हो गई। अब बात करते हैं संविधान का प्रभाव में आना। संविधान का प्रभाव में कैसे संविधान प्रभाव में आता है? 4 नवंबर 1948 को डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो है वो भारत के संविधान के अंतिम प्रारूप को पेश करते हैं। पहली बार संविधान को इसमें पढ़ा जाता है, इसके ऊपर कई दिन तक, लगभग पांच दिन तक चर्चा होती है, आम चर्चा होती है, ठीक है। और आम चर्चा के बाद दूसरी बार लगभग शायद पंद्रह नवंबर से इसके ऊपर फिर से विचार होना शुरू होता है और ये काम चलता जाता है, चलता जाता है। और इस दौरान जो है लगभग कई सारे जब चर्चा होगी, बात होगी, तो संविधान का ड्राफ्ट तैयार किया ना, उसमें लोगों को विचार भी होंगे, व्यूज भी होंगे, किसी को पसंद आएगा, किसी को नहीं आएगा। बहुत लंबी लंबी डिबेट हुई बहुत सारे मुद्दों पर, लगभग लगभग छिहत्तर सौ तिरपन छिहत्तर सौ तिरपन संशोधन लाने की कोशिश की गई, लेकिन चौबीस सौ तिहत्तर पर ही चर्चा हो पाई। सब पे चर्चा होना संभव नहीं था भाई, क्योंकि फिर तो संविधान दस साल में बनता, बीस साल में बनता। तो जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण मुद्दे थे उनके ऊपर चर्चा हुई, और चर्चा कैसी हुई, बहुत डिटेल से डिबेट वाली चर्चा हुई, ऐसी कोई हल्की फुल्की चर्चा नहीं, एकदम बहुत ही ज्यादा विशेषज्ञता के साथ चर्चाएं हुई। उन चर्चाओं के बाद, उन संवैधानिक डिबेट्स के बाद भारत का संविधान इतना बेहतर बना, उसमें बहुत सारे सुधार हुए, अमेंडमेंट हुए, ठीक है। फिर उसके बाद डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने अगर ने the constitution as settled by the assembly be passed, ये प्रस्ताव पास किया कि भाई ठीक है, अब संविधान बन गया, इसको पास कर दिया जाए। ये प्रस्ताव इन्होंने पेश किया। इस प्रस्ताव को छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित कर दिया जाता है। और जितने भी सदस्य थे संविधान सभा में और जो भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष थे, उनसे साइन करवाए जाते हैं। ये जवाहरलाल नेहरू की उस टाइम की फोटो है जब संविधान सभा के जब प्रस्ताव ये पारित कर दिया जाता है और उस पर हस्ताक्षर किए जा रहे होते हैं अंतिम संविधान के ऊपर, उस टाइम की पिक्चर है, ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के ऊपर साइन हो रहे हैं। देखिए इतने मोटे मोटे जो है वहां पर पन्ने हो जाते थे इतने। उस टाइम दो सौ निन्यानवे सदस्यों में से लगभग दो सौ चौरासी के करीब लोग शामिल थे, ठीक है, लगभग दो सौ चौरासी लोग शामिल थे जिन्होंने इसके ऊपर साइन किया। तो इन सब लोगों ने साइन किया और इस दिन से भारत का संविधान मान लिया गया कि हमारा संविधान आज से अपना लिया गया है, ठीक है। और संविधान की प्रस्तावना जो है उसमें छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास का उल्लेख उस दिन के रूप में किया गया है जिस दिन भारत के लोगों ने सभा में संविधान को अपनाया, ठीक है। इस चीज को आपको समझना है। अब यहां पर एक चीज और है, एक चीज क्या है कि जो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो संविधान अपनाया हमने, उसमें एक प्रस्तावना थी, तीन सौ पिचानवे आर्टिकल थे, आठ अनुसूचियां थी, ठीक है, बहुत भारी भरकम। अब ये पिक्चर मैं यहां पर क्यों लेकर के आऊं, वो पिक्चर आप लोगों की यही है, याद करो तुम्हारी शकल है, तुम ही हो इसमें, सच में ये तुम ही हो। क्यों हो?
दिमाग में कई बार ऐसे घंटी बजती नहीं यार, इतने सारे आर्टिकल, इतनी अनुसूचियां, इतने संशोधन, कैसे याद करूं? ऐसा मन में आता है ना कई बार, क्या क्या याद करूं, क्या ये क्या बना दिया, बनाया संविधान, लेकिन जी का जंजाल आपके लिए भी बन गया कि यार इसको याद रखना है, एग्जाम में ये तो पूछा जाएगा ही, ठीक है। तो शुरुआत से ही इतना भारी भरकम था, बाद में तो और जुड़ती चली गई चीजें, तो और ज्यादा बड़ा होता चला गया। तो मूल संविधान के अंदर एक प्रस्तावना, तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको जान लीजिए। यहां से सवाल आ जाता है कि मूल संविधान में भारत में कितने अनुच्छेद थे या कितनी अनुसूचियां थी, ये चीजें पूछ लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हुआ। अब भारत की प्रियम्बल, उसको सबसे लास्ट में लागू किया गया। संविधान को लागू करने के बाद फिर प्रस्तावना को लागू किया गया। और भारत की प्रियम्बल आपको याद है, भारत की उद्देशिका याद है कि नहीं? किस किस को याद है? कमेंट बॉक्स में बताएंगे। हम भारत के लोग, भारत को प्रभुत्व को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, है ना, ये आपने सुना होगा। इसमें कई सारी स्टेटमेंट है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक, गणराज्य, न्याय, स्वतंत्रता, समता, बंधुता, एकता, अखंडता, है ना, कई सारी चीजें इसके अंदर। और इसमें कई सारी चीजें जोड़ी भी गई। ये मूल संविधान, हमारी ये जो प्रियम्बल है ना, इस प्रियम्बल का जो स्वरूप है ये मूल में नहीं था। मूल प्रियम्बल थोड़ी सी अलग थी। ये संशोधित प्रियम्बल है जो आपके सामने लेकर गया हूं। इसमें संशोधन हुआ था, ठीक है। उस संशोधन के माध्यम से इसमें तीन शब्द, तीन वर्ड्स जो हैं वो जोड़े गए थे। नए वर्ड कौन कौन से जोड़े गए थे जो कि मूल प्रियम्बल में नहीं थे? समाजवादी नहीं था, पंथ निरपेक्ष नहीं था और अखंडता नहीं था, ठीक है। ये तीन वर्ड बाद में जोड़े गए। कौन से संविधान संशोधन से ये हुआ, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, सारे के सारे सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे जल्दी से, कौन से संविधान संशोधन से ये हुआ। लाइक शेयर करते चले जाओ यार, और लाइक शेयर मत रोको भाई, लाइक शेयर करो, लाइक शेयर करो, आपकी बहुत जरूरत है। आप लोगों के लिए, के लिए इतना ही मेहनत कर रहे हैं दिन रात एक करके, ठीक है। तो संविधान संपूर्ण बन गया, लागू हो गया, उसके बाद प्रस्तावना को लागू किया गया। अब इसमें डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया। जो नए विधि मंत्री थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर, उन्होंने संविधान के जो प्रारूप है उसको संविधान सभा में रखा। उन्होंने खूब बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया, अपनी प्रभावशाली दलीलें दी, और भारत के संविधान की ये खुशकिस्मती कह सकते हैं हम कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर की विशेषज्ञता हमारे साथ थी, क्योंकि जितना ज्यादा योगदान भारत के संविधान के निर्माण में डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने दिया, उतना ज्यादा योगदान किसी और का नहीं ही होगा, इनके समकक्ष नहीं होगा, क्योंकि भारत के संविधान को सही दिशा देने का काम डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किया। इसीलिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर को भारत के संविधान के पिता के रूप में जाना जाता है। Father of the constitution of India जो है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को कहा जाता है।
तो ये संविधान जो है बेसिकली एक तरीके से इनकी देन थी और बहुत बेहतर संविधान बनाया जिसने कि पूरे भारत को एक समानता के सूत्र में, एकता के सूत्र में पिरोने का काम किया। अब जब संविधान लागू, संविधान को अपनाया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, तो उस टाइम कुछ आर्टिकल्स जो है वो ऑटोमेटिकली लागू हो गए थे। पूरा संविधान लागू नहीं हुआ था, लेकिन कुछ आर्टिकल जो जरूरी थे, जो बहुत इंपॉर्टेंट थे, उस समय उनकी आवश्यकता थी, वो लागू हो गए। ठीक है, क्या क्या थे? पांच, छह, सात, आठ, नौ, साठ, तीन सौ चौबीस, तीन सौ छियासठ, तीन सौ सड़सठ, थ्री सेवेंटी नाइन, तीन सौ उनासी, तीन सौ अस्सी, अट्ठासी, तीन सौ इक्यानवे, तीन सौ बानवे और तीन सौ तिरानवे, ये अनुच्छेद ऑटोमेटिकली लागू हो गए थे। बाकी के जितने भी प्रावधान थे वो सारे के सारे प्रावधान जो है वो 26 जनवरी 1950 को लागू होते हैं। ठीक है, इसी दिन को हम गणतंत्र दिवस मानते हैं क्योंकि इसी दिन को हमारा संविधान लागू हुआ। ठीक है, तो हम दो तरीके से बोलते हैं, जिस दिन अपनाया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, लागू किया 26 जनवरी 1950, गणतंत्र दिवस मनाते हैं। गणतंत्र गणतंत्र दिवस पर आप लोग परेड देखने जाते हैं, आप सबको छुट्टी भी मिलती है। जो परेड नहीं देखने जाते दिल्ली में तो वो अपने टीवी पे उस पर लाइव टेलीकास्ट भी देखते हैं, अलग-अलग झांकियां देखते हैं, भारत के अलग-अलग विविधता का प्रदर्शन और भारत के हथियारों का प्रदर्शन, सेना की शक्ति, अलग-अलग चीजें देखते हैं कि नहीं, लड़ाकू विमानों के करतब, बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलते हैं। कई सारे लोगों का एक सौभाग्य भी मिला होगा उनको वहां पर राजपथ पे जाकर के परेड में शामिल होने का। जो एनसीसी कैडेट रहे हैं, जिन जिन लोगों ने अपने कॉलेज में एनसीसी की भूमिका निभाई, एनसीसी कैडेट के रूप में भूमिका निभाई है, उन लोगों को इस तरीके की चीजें पता होगी, है ना। उनमें से कोई ना कोई गया भी होगा, उनको चा-, चांस मिला भी होगा। अब मुद्दा ये आता है कि यार कि 26 नवंबर को संविधान बनकर के रेडी हो गया, दो महीने क्यों वेट किया, ऐसी क्या जरूरी होगी, है ना, ऐसी क्या खास बात है, क्या बात है सचिन में। इस तरीके के डायलॉग बहुत सारे चल रहे हैं ना आजकल, मैं बोलूंगा नहीं, नहीं तो फिर मेरे ऊपर भी मीम बनने लग जाएंगे, ये देखो अनअकैडमी के टीचर ने बोला सचिन के लिए क्या बोल दिया, है ना। फिर अगले दिन पता चले मेरे को भी निकाल, ए, सारी चीजें हो जाए, बहुत सारी गड़बड़ हो जाती है, है ना। तो यहां पर क्या होता था कि दो महीने का टाइम क्यों लिया, इसको समझ ले। वो डायलॉग बड़ा फेमस हो रखा है ना आजकल इंटरनेट पे, जहां देखो हर जगह पर वही डायलॉग चल रहा है, गाना भी वही चल रहा है। ठीक, मैं सचिन तेंदुलकर की बात कर रहा हूं, कहीं गलत और डायरेक्शन में मजा ना। सचिन तेंदुलकर फेमस है ना भाई, इतने रन बनाए इंडिया के लिए, इतने सारे सेंचुरीज बनाई, इतने महान क्रिकेटर रहे, तो कुछ खास था ना सचिन में। तो वो खास बात को हम यहां पर देख लेते हैं कि क्या खास बात थी, इधर देख लेते हैं। देखिए 26 जनवरी की तारीख का एक ऐतिहासिक महत्व था। संविधान की शुरुआत के लिए 26 जनवरी को ही इसलिए चुना गया कि उसका एक ऐतिहासिक महत्व था। 1930 के में क्या होता है, जो राष्ट्रीय कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन है, है ना। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जो शुरू हुआ था, 1930 में एक संकल्प पारित हुआ इस अधिवेशन में, और उस संकल्प को पारित करके पूर्ण स्वराज बनाया गया, ठीक है। ये उस समय की पिक्चर देख लीजिए, ये पूर्ण स्वराज की पिक्चर है। तो ये जो पूर्ण स्वराज उस समय मनाया गया, तो इसको एक प्रतीक के रूप में याद रखा गया कि भाई अब हम जब सही में वास्तव में जब आजाद होंगे तो हम इसी तारीख को ही मानेंगे, इसी तारीख को भारत का गणतंत्र दिवस मनाने के लिए चुना गया, ठीक है। तो ये इसका एक ऐतिहासिक महत्व था। अब जैसे संविधान लागू होता है, लागू होते ही भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस को खारिज कर दिया जाता है, भारत शासन अधिनियम 1935 को समाप्त कर दिया जाता है, इन दोनों को ही समाप्त कर दिया जाता है संविधान के आखिरी आर्टिकल के माध्यम से। अब मुद्दे पर आ जाते हैं कि संविधान तो बन गया, चलो बधाई हो आप सबको, खुशी हो, लेकिन संविधान बनने के साथ साथ संविधान की आलोचना भी तो होती है, ठीक है, बहुत सारी दिक्कत होती है, हैं? कई लोगों को बड़ी इस चीज से चिढ़ मची कि यार कि संविधान बन कैसे गया भारत का, वो इसी कसम कसम थे कि कैसे बना दिया भारत का संविधान और भारत के संविधान को किस तरीके से चीजें वो कर दी गई, है ना। आप लोग हैं मेरे साथ बने हुए हैं कि नहीं बने हुए, जिंदा है कि नहीं? How is the जोश, how is the जोश? आंसर आना चाहिए हाई सर, बहुत बढ़िया, ठीक है। अच्छा लगता है यार आप लोगों का ये हाई जोश देख करके, इतने टाइम तक भी आप हाई जोश के साथ बने हुए। अब हमारे संविधान सभा की जो है आलोचना के ऊपर आ जाते हैं। संविधान सभा की आलोचना भी की गई, कई आधारों पर की गई, ठीक है, इसको भी देख लेते हैं क्यों क्यों आलोचना की गई। कोई भी अच्छा काम होता है तो उसकी आलोचना करने वाले लोग आ जाते हैं आसपास में। जब भी आप कुछ करोगे ना, आपकी आलोचना करने वाले लोग भी बहुत सारे आ जाते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने भारत के संविधान सभा की आलोचना भी की, खास करके जो पश्चिमी विचारक थे, जो जिसको हम बोलते हैं कि आधुनिक सभ्यता के जनक, यानी कि जो लोग अपने आप को समझते थे कि भाई हमने ही सारे जो है चीजें बनाई हैं, हमने सारे के सारे थ्योरीज दी हैं, उन लोगों ने संविधान सभा की आलोचना की। अब उन यहां पर आपको इस संविधान सभा की आलोचनाओं का किस तरीके से टैकल करना है ये जानिए, ये समझिएगा। सबसे पहले कहा गया कि एक प्रतिनिधि निकाय नहीं, ये कहा जाता है कि भाई not a representative body, इसके सदस्यों का चुनाव तो भारत के लोगों ने डायरेक्टली किया ही नहीं, वयस्क मताधिकार के आधार पर नहीं हुआ, तो कैसे प्रतिनिधि निकाय हुआ, ये बात बोला जाता है। मेंस का क्वेश्चन बन सकता है यहां से, ये सारे के सारे क्वेश्चन मेंस के बनेंगे। यहां से आपसे सवाल पूछ लिया जा सकता है कि भारतीय संविधान के संदर्भ में की गई आलोचनाओं आ, की यथार्थता के संदर्भ में तर्क वितर्क कीजिए, या अपने उद्देश्य या अपना परिदृश्य या अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत कीजिए। तो वहां पर ऐसे मत बोल देना कि जाकर कि हाँ ये बिल्कुल ठीक है, सही बात है, नहीं, सही बात नहीं, आलोचना की है, लेकिन लेकिन वास्तविकता क्या थी कि उस टाइम क्या भारत के पास भाई मशीनरी थी इतनी, अभी अभी तो आजाद हुए, इलेक्शन कहां से करा लेते भाई, कहां से इतना ज्यादा मशीनरी चुनाव कंडक्ट कराने के लिए व्यवस्था करते, इतना पैसा, इतनी मैनेजमेंट कहां से कर सकते, कानून व्यवस्था की समस्या उत्पन्न हो जाती, हो ही नहीं पाता, संभव ही नहीं था। ठीक है, तो वास्तविक परिस्थितियां उस समय इस चीज की आज्ञा नहीं देते थे कि भारत के लोगों के द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा बनाई जाए, इसलिए जो तरीके से संविधान सभा चुनी गई वो तत्कालीन परिस्थितियों के आधार पर सर्वोत्तम कह सकते हैं। इस तरीके की चीजें जो है आपको बोलना है, क्रिटिक्स का आंसर देना है, ठीक है, जवाब देना है। दूसरा सवाल आता है, कहते हैं कि संप्रभुता का अभाव था, नॉट ए सोवरन बॉडी, कहते हैं कि संविधान सभा संप्रभु निकाय नहीं थी, ये तो कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव पर बनाई गई थी, अंग्रेजों ने बनाई थी, अंग्रेजों की सिफारिश से बनाई। संविधान सभा को अपनी बैठकों से पहले ब्रिटिश सरकार की इजाजत लेनी पड़ती थी। इस तरीके की बात बोलेंगे। बात इस चीज में एक पॉइंट तो है, लेकिन इसके बारे में आपको बताना है कि भाई उस टाइम हम गुलाम थे, आजाद तो थे ही नहीं। अगर वो आजाद कर जाते पहले तो हम अपनी खुद की संविधान सभा बनाते, लेकिन तत्कालीन परिस्थितियों में क्योंकि हमें आजादी चाहिए थी तो आजादी से पहले ही देश का संविधान बनाने की प्रक्रिया बनानी करनी जरूर थी, कुछ कायदे कानून होने जरूर थे, तो उसके लिए संविधान सभा की जरूरत थी। तो ब्रिटेन के एक कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर बनी जरूर, लेकिन चुना किसने? भारतीयों ने ही तो चुना, प्रांतीय विधानसभाओं के लोगों ने चुन करके भेजा। ठीक, फिर उसके बाद जब उन्नीस सौ सैंतालीस का अधिनियम आया, भारत स्वतंत्रता अधिनियम, उसने पूर्ण रूप से भारत की संविधान सभा को संप्रभु घोषित कर दिया, संप्रभुता पूर्ण रूप से दे दी, तो पूर्ण रूप से संप्रभु हो ही गई थी। हमने कौन सा कानून अंग्रेजों से पूछ करके बनाया बताना? बोला कि हाँ ये जरूर था कि प्रारंभ के कुछ टाइम तक ब्रिटिश सरकार से इजाजत लेनी थी, लेकिन आजादी के बाद से हमने सारी चीजें खुद से की, और जितने भी उसमें चीजें जोड़ी गई हमने किसी से पूछ के नहीं बनाई, हमने अपनी पसंद से, अपनी मर्जी से, अपने देश की परिस्थितियों के अनुसार बनाई। तो ये कहना कि संप्रभुता का भाव था तत्कालीन परिस्थितियों को देख करके सही प्रतीत नहीं होता। कुछ महानुभाव आते हैं कि कहेंगे कि यार समय की इतनी बर्बादी कर दी। आपको भी घर में इस चीज का ताना तो बहुत देखने को मिलता होगा, है ना। कई लोग बोलते हैं ना आपको कि क्या कर रहे हो, दो साल से पढ़ रहे हो। जो यूपीएससी की तैयारी करने वाले लोग खास करके उनके लिए जिंदगी में ये बड़ी समस्या होती है। उनसे पूछते हैं क्या कर रहे हो यूपीएससी की तैयारी, कितने साल से कर रहे हो? तीन साल से। भाई दो तीन साल लगते हैं बड़े आराम से जिंदगी के। बोलते रहेंगे यो छोरो तो गयो भाई, यो छोरो तो सारा का सारा टेम ने बर्बाद करके धर दियो।
यो हमारा खानदान ने डुबा के जाओगो। एक साथ का छोरा गए तीन तीन बालक है रही, और यो इब तक पड़े हैं। घणो टाइम ना लगा रो इस तरीके की चीजें। आपको भी बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि भाई यार ये लड़की ये लड़का तो बहुत टाइम वेस्ट कर रहा है, इस चीज को लेकर। लेकिन कोई जरूरी चीज बनाई जाती है, समय लगता है ना। भारत के संविधान को टाइम लगा बनने में, लेकिन वो लोग तर्क दे रहे हैं कि कई देशों ने, कई जैसे अमेरिका का तर्क देते हैं कि भाई उनके संविधान बनाने का काम चार महीने में पूरा हो गया था। भाई उनका चार महीने में पूरा हो गया था, लेकिन उनका संविधान भारत जैसा संविधान भी तो नहीं था। महिलाओं के लिए वोट के अधिकार नहीं थे, कहां थे? रंग भेद की नीति थी, अश्वेत लोगों को अधिकार नहीं थे। ऐसा कौन सा संविधान हुआ भाई? चार महीने में बनाओगे तो ऐसे संविधान बनेगा जिसमें किसी को अधिकार नहीं है ना। वैसे कहेंगे कि लोकतंत्र के वो हैं अधिकारों के जनक, लेकिन अधिकार सबके लिए कहां थे? कुछ ही लोगों के लिए थे। लेकिन जो भारत का संविधान बना, पहले दिन से, जिस दिन से संविधान लागू हुआ, सबके लिए बराबर अधिकार थे कि नहीं? चाहे वो वोट देने का अधिकार हो, चाहे किसी तरीके के अधिकार हो, सबके लिए इक्वल राइट, किसी तरीके का भेदभाव नहीं, भेदभाव का प्रतिषेध किया गया। ठीक है, तो इतना बेहतर संविधान बनाने के लिए समय तो लगता है। सच्चा प्यार को अपने अंतिम परिकाष्ठा तक पहुंचाने में समय तो लगता है, संघर्ष तो करना पड़ता है, मनाना वनाना पड़ता है ना। तो ऐसे भारत के संविधान को बनाने में, अच्छा बेहतर संविधान बनाने के लिए समय लगना था। ठीक है, और क्योंकि हमने बहुत सारे देशों के संविधानों का अध्ययन करके अपनी परिस्थितियों के अनुसार उनको ढाला, तो भी समय लगना था। ठीक, तो ऐसे में ये कहना कि समय की बर्बादी थी, ये सर्वथा अनुचित है, ये उचित नहीं होगा। क्योंकि अगर जल्दबाजी में संविधान बनाते तो हमारा ऐसा संविधान बनकर गया था जो कुछ ही समय में बिखर जाता, जैसा कि उस समय दूसरे विश्व युद्ध के बाद तृतीय विश्व के जो नए आजाद देश थे उनके साथ हुआ। जो देश आजाद हुए जल्दी जल्दी में संविधान भी बना लिया, लेकिन कुछ ही दिनों में संविधान बिखर गया। कभी तानाशाही आ रही है, कभी सेना का शासन आ रहा है। लेकिन भारत में तो आज तक ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? वो इसीलिए नहीं हुआ क्योंकि संविधान को बनाने में प्रॉपर टाइम दिया गया, एक एक चीज के ऊपर बहुत गहरी से गहराई से डिबेट की गई। तो इसको आपको इस तरीके से टैकल करते हुए आंसर देना है। उसमें कुछ आलोचना करते हैं कि भाई कांग्रेस का प्रभुत्व था, कांग्रेस के लोग सारे थे। एक ब्रिटेन के संविधान विशेषज्ञ हैं ग्रेनविल ऑस्टिन, उन्होंने कहा कि भाई संविधान सभा जो है ना उसमें केवल कांग्रेस ही है, कांग्रेस ही भारत है। लेकिन उस समय समझना चाहिए था कि जो मुस्लिम लीग थी उसका अधिकांश हिस्सा पाकिस्तान में चला गया, कोई और दूसरी पार्टी थी नहीं, सारे जितने भी नेता थे सभी इसी पार्टी में थे, तो ऑब्वियस सी बात थी प्रभुत्व तो होना ही था, और कोई थे ही नहीं। सभी स्वतंत्रता सेनानियों ने इसी पार्टी के बैनर तले भागीदारी की थी। बाद में धीरे धीरे अलग हुए, अलग अलग कई सारी पार्टियां बनी आजादी के बाद, लेकिन आजादी से पहले तो एक ही उद्देश्य था सबका कि भारत को आजाद कराना है। तो ऐसे में ये कहना कि केवल उसका प्रभुत्व था, ये पूर्णतः सही नहीं होगा, क्योंकि उस समय कोई और विकल्प था ही नहीं। ठीक है, ये रहा। कुछ कहते हैं कि भाई वकील और राजनीतिज्ञों का प्रभाव था।
है ना। उन्होंने कहा कि संविधान सभा में वकीलों और नेताओं का बोलबाला था, समाज के अन्य वर्गों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं मिला। संविधान के आकार और उसकी जटिल भाषा के पीछे यही मुख्य कारण था। हमारे संविधान की लैंग्वेज थोड़ी आसान नहीं है, आप जो पढ़ते हैं ना वो सरलीकृत भाषा में पढ़ते हैं, इजी लैंग्वेज में। जब रियल टिपिकल लैंग्वेज में पढ़ने लगोगे तब पता चलेगा कि भाई कितनी टिपिकल लैंग्वेज है। लेकिन ये कहना कि यार कि वकीलों और नेताओं का बोलबाला था उसके कारण जटिल बन गया, यार ये तो हमारी खुशकिस्मती थी कि उस समय हमारे देश के संविधान निर्माता इतने इंटेलिजेंट, इतने बुद्धिजीवी पढ़े लिखे थे, जिनको समझ थी चीजों की, जिन्होंने इतना बेहतर संविधान बना दिया। अगर ऐसे ही अगर वो कोई इतना विशेषज्ञता नहीं रखते, लॉयर्स नहीं होते, उच्च नैतिकता वाले नेता नहीं होते, उच्च शिक्षा प्राप्त लोग नहीं होते, तो हमारा संविधान ढंग का थोड़ी बन पाता। हाँ, ये जरूर है कि टिपिकल थोड़ा टेक्निकल जरूर बना, लेकिन टेक्निकल भी आप सबके लिए बनाया गया, सारी चीजों को लिख करके दिया गया ताकि कहीं कोई विवाद ना हो सके। क्योंकि इंडिया में तो इस सिंपल सा तरीका है कि भाई कोई चीज अगर कानून में लिखी नहीं गई तो लोग मानते नहीं, कोई भी नहीं मानते ना। सड़क के ऊपर जाएंगे, कहीं पर भी थूकना होगा थूक दे रहे होंगे, सुसु कर देंगे कहीं पर भी जाकर के, दीवार देखेंगे उसके ऊपर पान खा रहे होंगे और लेकर के आप, कोई कहेगा कि भाई थूका क्यों, फिर वो ऐसे मुंह में लेकर के पान को मुंह में ले लेकर के बोलने की कला ही बोले, यूं बताओ कौन लिखा है कि थूकना मना है, आ थूक, है ना। उनको रिटर्न में चाहिए कि भाई लिखा होगा तो मानेंगे। तो ये प्रवृत्ति है, हमारे संविधान निर्माताओं को पता था कि विरोधाभास हो सकता है, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, परेशानियां हो सकती हैं, तो इससे अच्छा ये है कि हम सारी चीजों को लिख देते हैं टेक्निकल टर्म्स में ताकि वो स्पष्ट रहे, उनके ऊपर इतना ज्यादा मतभेद ना हो। तो इसलिए इसकी जटिल भाषा जो है वो थोड़ी सी यूज यहां पर की गई, ठीक है। तो ये कहना भी गलत था। फिर कुछ कहते हैं कि भाई यार इसके ऊपर केवल हिंदुओं का प्रतिनिधित्व था, हिंदुओं का ही वर्चस्व था। एक विंस विस्काउंट नाम के एक है व्यक्ति, उसने कहा कि हिंदुओं का निकाय, तो उनको ये समझाना है, विंस्टन, विंस्टन चर्चिल, आप जानते हैं विंस्टन चर्चिल, मैंने फोटो दिखाई थी, कहां गया भाई, इधर लाया हूं कि नहीं लाया? हाँ, चर्चिल ने भी ये कहा कि भारत का संविधान केवल एक बड़े समुदाय का प्रतिनिधित्व करता है, लेकिन उनको ये समझाना कि भाई ये बताओ कि उस समय जो जनसंख्या के हिसाब से जितने भी समुदाय थे सबका प्रतिनिधित्व था, हमारे संविधान में कौन से समुदाय को प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया, सबको दिया गया, इक्वल दिया गया, जितनी पॉपुलेशन थी उतने अनुपात में सबको वहां पर वो मिला, ठीक है, और सब चुन करके ही आए थे, ठीक है, बहुत अपने अपने समुदाय के लोगों को वोट डाल करके उनको मौका मिला था चुनने का।
तो रिप्रेजेंटेशन सबका था। हाँ ये अलग है कि हिंदुओं की संख्या ज्यादा थी क्योंकि जनसंख्या अधिक थी, तो इस आधार पर यह कह देना कि हिंदुओं का निकाय था गलत, जनसंख्या के आधार पर सबको प्रभाव प्रतिनिधित्व वहां पर दिया गया था। अब ये पाश्चात्य विचारक और जो ब्रिटेन के लोग हैं वो तो वैसे भी खार खाए हुए थे ना, उनको तो कि इंडिया कैसे आजाद हो गया, इतना अच्छा संविधान कैसे बना लिया, तो कुछ ना कुछ कमियां निकालनी थी, तो कमियां निकालने के लिए निकाल देते थे। तो उस आलोचना का भी आपको जवाब देने, कुछ फैक्ट और याद कर लो, कुछ फैक्ट जो अब बहुत जरूरी है, इंपॉर्टेंट है कि किस किस में क्या क्या था, यहां से सवाल पूछ लिया जाता है। जो आ, बस वाले अंकल जो है, ट्रेन वाले अंकल, उन ट्रेन वाले अंकल, बस वाले अंकल का आंसर जवाब देने के लिए वो पूछ लेते हैं, पूछेंगे इसे, अच्छा बेटा यूपीएससी की तैयारी करता है, जरा ये बता भारत के संविधान सभा का की मुहर क्या थी, उसका प्रतीक क्या था, तो आपको क्या आंसर देना है, आपको बोलना है हाथी, ये उसके मुहर थी। कोई पूछ ले अच्छा ये जानते हो तो बताओ संवैधानिक सलाहकार कौन था, तो बी एन राव थे संवैधानिक सलाहकार, इनको नियुक्त किया गया, ठीक है। फिर कहेंगे अच्छा ये भी जानते हो तो बताओ सचिव कौन था संविधान सभा का, तो बोलने लगा एच वी आर अयंगर, ठीक है, एच वी आर अयंगर जो है ये संविधान सभा के सचिव थे, इनको नियुक्त किया गया था सर। इसके साथ साथ फिर वो पूछ लेंगे अच्छा, फिर वो इंप्रेस हो जाएगा तुमसे वो अंकल, यार लड़के में या लड़की में दम तो है, इसको पता तो होता है, लेकिन तीर छोड़ता जाएगा फिर और, और निकालेगा, चलो ये बात तो पता है, लेकिन मैं एक पूछ लेता हूं कि ड्राफ्टमैन कौन होगा, चीफ ड्राफ्टमैन, मुख्य प्रारूपकार, तो वहां पर आप बता देना कि एल एन मुखर्जी थे, ठीक है, एल एन मुखर्जी जो है ये संविधान सभा के मुख्य ड्राफ्ट, ड्राफ्टमैन थे, चीफ ड्राफ्टमैन थे। फिर उनको कहेंगे कि इसके लेखक सुलेखक कौन थे, कैलीग्राफर, कैलीग्राफर लिखा भी था ना हाथ से, इटैलिक शैली में लिखा गया था, हस्तलिखित किया गया था, प्रवाह में, वो बहुत ही सुंदर उसमें, तो उसमें फिर आप नाम बता देना प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा भारत के प्रमुख सुलेखक, सुलेखक कैलीग्राफर थे, ठीक है। इतना ही जान लेना है बस, और उसके अलावा बाकी चीजों को जानने की जरूरत नहीं है, यही इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ठीक। हाँ, ये हिंदी जो संस्करण है उस हिंदी संस्करण का सुलेखन जो है वसंत कृष्ण वैद्य द्वारा किया गया, ठीक है, और जिसे नंदलाल बोस ने सुंदर ढंग से अलंकृत एवं ज्यामितीय किया, मूल रूप से अंग्रेजी में लिखा गया था, ठीक है, फिर उसको हिंदी में अनुवाद किया गया, ठीक है, ये रहा। अब हमारी संविधान सभा के कुछ सत्र देख लेते हैं कब कब हुए। तो पहला सत्र आपको ये याद रखना है, ठीक है, 9 से 23 दिसंबर, ठीक। फिर उसके बाद 11वां सत्र आपको याद रखना है, अंतिम सत्र। पहला सत्र और अंतिम सत्र आप याद रखिए, बाकियों की जरूरत नहीं है, बाकी बीच में कब कब हुए इतना ज्यादा जरूरी नहीं है, ठीक। अंतिम सत्र के बाद एक बार और संविधान सभा बैठी थी, कब? 24 जनवरी 1950 को, जब उसने क्या किया, संविधान के ऊपर सभी सदस्यों ने हस्ताक्षर किए और भारत के राष्ट्रपति को चुना, राष्ट्रगीत राष्ट्रगान उसको अपनाया गया, ठीक है।
अब कुछ तुलना कर लेते हैं कि किस किस देश ने कितना समय लिया। अमेरिका के संविधान ने चार माह से कम समय में बना लिया, लेकिन हमारा संविधान उनसे अच्छा था क्योंकि हमने समय लिया तो हमने बहुत अच्छे प्रावधान बनाए। अमेरिका में तो 1960 के दशक तक आकर के भी रंग भेद की नीति थी, संवैधानिक रूप से वहां पर देखोगे अलग अलग तरीके के भेदभाव थे, है ना। महिलाओं को दूसरे विश्व युद्ध, पहले विश्व युद्ध तक वोटिंग का अधिकार नहीं था, जबकि संविधान बहुत पहले बन चुका था सतासी, सत्रह सौ सतासी के अंदर। और भारत में जिस दिन बना उसी दिन से सबको बराबर अधिकार, तो हम ज्यादा एडवांस रहे उनसे। क्यों रहे? क्योंकि हमने समय लिया, ठीक है। कनाडा ने लगभग दो साल छह महीने लगा, टाइम लगाया। ऑस्ट्रेलिया ने नौ साल लिया, अफ्रीका ने, दक्षिण अफ्रीका ने एक ही वर्ष में बना लिया, ठीक है। ये समय थे और ये मैं हूं और ये चैप्टर समाप्त, ठीक है। <laughs> तो उम्मीद करता हूं चैप्टर आपको पसंद आया होगा, ठीक है, और आपको अच्छे से चीजें समझ भी आई होंगी, क्लियर भी हुई होंगी, और एंटरटेनमेंट के साथ साथ आपने पढ़ा इसको, मजे भी आए होंगे। ऐसा भी नहीं है कि बोर किया होगा आपको। उम्मीद करता हूं कि मेरा जो एफर्ट है, मैंने जो कोशिश की आप लोगों के लिए, थोड़ा सा हंसी मजाक के साथ साथ सीरियस कॉन्सेप्ट को समझाने की, ताकि आपके दिमाग में वो चीजें फिट हो जाएं, वो आपके साथ हुई होंगी, आप भूलोगे नहीं इसको कभी भी अगर आप क्लास रेगुलर देखते रहोगे, ठीक है। पुरानी क्लासेस देख लेना, पहले चैप्टर की भी वो भी देख लेना और ये भी देख लेना। अब अगले चार पांच दिन तक क्लासेस यूट्यूब पर नहीं होंगी, पूरे अनअकैडमी पर ही नहीं होंगी, क्योंकि स्पेशल क्लास में क्लास होगी। अनअकैडमी के एप्लीकेशन पे आ जाना, वहां पर मैं टेस्ट ले रहा हूं, तो आपका मैं बहुत बढ़िया से टेस्ट जरूर है वो करवा दूंगा, ठीक है। यूट्यूब पर क्लास आएंगी अब दो तारीख से, उससे पहले नहीं। उससे पहले अब अनअकैडमी के एप्लीकेशन पर टेस्ट सीरीज चला रहा हूं, उस टेस्ट सीरीज में सब लोग आ जाना। और आप लोग अगर क्लास पसंद आई है तो हाउस द जोश का आंसर देंगे, हाउस द जोश आंसर आना चाहिए, हाई सर। बारह बजे के बारह बजे का जोश दिखाओ, यूपीएससी एस्पिरेंट वाला हाई सर लिख करके। और एक और चीज ध्यान रखना है, अनअकैडमी का कोर्स जब भी लो यार मेरे दोस्त, ये कोड याद कर लो, एल वाई लाइव, इसको लगा लो, हमें भी बहुत जरूरत है। आप लोग अनअकैडमी का कोर्स लेते हो, पता नहीं कैसे कैसे कोड लगाते हो, इस कोड का भी यूज करना शुरू करो, इससे आपको डिस्काउंट उतना ही मिलेगा जितना सबसे मिलता है, लेकिन मैं आपको गाइड कर दूंगा पर्सनली वन ऑन वन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक टीचर की गाइडेंस होती है, और टीचर की गाइडेंस के बिना कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। आप लोगों का प्यार रहेगा, आप लोगों का सपोर्ट रहेगा, तो आपके लिए बहुत और एफर्ट डालता रहूंगा, आपके लिए यूट्यूब पर बहुत सारी चीजें लेकर के आता रहूंगा। तो आप में से कभी भी जब भी किसी भी कोर्स का कोड लेना हो, अनअकैडमी पर कोई भी कोर्स ज्वाइन करना हो, आपको, आपके दोस्त को, रिश्तेदार को, किसी को भी, तो उनको यही कोड सजेस्ट करना, ये बोलना कि ये रेफरल कोड लगा करके लेना है। आपके पास कॉल आए कहीं से भी तो उनको बोलना है कि भाई हम तो ललित सर के कोड से लेंगे, एल वाई लाइव कोड से लेंगे। तो आपको डिस्काउंट के साथ साथ एग्जाम पास होने तक मैं गाइड करूंगा, प्रॉपर गाइड करूंगा, और टीचर ही समझा सकता है, और मैं बिना मैनेजर असिस्टेंट के गाइड करता हूं वन ऑन वन, लेकिन उसके लिए कोड याद रखिएगा एल वाई लाइव। आप सब लोग एक बार कमेंट बॉक्स में मेरा रेफरल कोड लिख करके बताएंगे क्या है रेफरल कोड। जो भी मेरे प्यारे दोस्त हैं वो एक बार रेफरल कोड मेंशन करेंगे कमेंट बॉक्स में कि अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन जब भी लेंगे किस कोड से लेंगे, एल वाई लाइव कोड से लेंगे।
Thank you यार, जितने भी दोस्तों ने हमारा वो दिया। पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है, वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, और अभी डाल दूंगा क्लास के तुरंत बाद ही पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन के रिगार्डिंग सारी जानकारी, इंफॉर्मेशन, ऑफर्स की जानकारी आपको वहीं मिलेगी। सारे ऑफर्स वहां पर मैं डालता रहता हूं, और क्लास का लिंक भी वहीं शेयर किया जाता है, आप वहां से ज्वाइन करके आ सकते हैं, रेगुलर क्लास में बने रह सकते हैं, ठीक है। Thank you यार, आप लोगों ने इतना प्यार दिखाया मेरे को, एल वाई लाइव कोड लगाया। अब मैं आपके लिए जल्दी ही अगले महीने में मेरे पास बहुत सारी प्लानिंग्स है, अगले महीने की प्लानिंग्स क्या क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। अगले महीने मैं आपके लिए स्पेक्ट्रम शुरू करूंगा, जैसे मैंने आपसे वादा किया था m laxmikanth के पहले चैप्टर को शुरू करते टाइम स्पेक्ट्रम शुरू करूंगा, और स्पेक्ट्रम जो है फ्री हैंड रहेगी। फ्री हैंड मतलब पीपीटी का यूज मिनिमम लिख करके ही करेंगे, काम काम की चीजें, कुछ फोटोज इमेजेस वो जरूरी काम की है वो आपको मैं दिखा करता रहूंगा, और फ्री हैंड तरीके से लेकर के चलेंगे, ठीक है। इसके साथ साथ आपका गवर्नेंस भी मैं शुरू करूंगा, इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी शुरू करूंगा पॉलिटिकल साइंस की, ठीक है। दोनों एनसीईआरटी जो है इलेवेंथ क्लास की उनको स्टार्ट करेंगे। इसके साथ साथ आपके लिए इंडियन सोसाइटी उसको भी मैं स्टार्ट करने वाला हूं, और इकोनॉमिक्स की रमेश सिंह की बुक उसको भी मैं स्टार्ट करने वाला हूं। ये सारी चीजें मैं स्टार्ट करने वाला हूं अगले महीने के लिए, तैयार रहिए। यूट्यूब पर बहुत धमाके से आपके लिए सारी चीजें लाऊंगा। रात में नौ बजे का टाइम याद कर लीजिए, लेकिन उन एडवांस क्लास में आने से पहले आपको बेसिक क्लासेस करनी पड़ेंगी। बेसिक क्लासेस पॉलिटिकल साइंस की एनसीईआरटी तो मैंने यूट्यूब पे करा रखी है, आप मेरे नाम से सर्च कर लेना। लेकिन ज्योति जोशी मैम है वो यूट्यूब पर एनसीईआरटीज पढ़ा रही हैं, तो ज्योति जोशी मैम की एनसीईआरटीज की क्लासेस जरूर देखना। उनकी क्लासेस देखोगे तो वहां से तुम्हारा बेस बनेगा। एडवांस लेवल की क्लासेस मैं कराऊंगा, वो रात में नौ बजे आपको एडवांस लेवल की क्लासेस मिलती है, तो वो बेसिक वहां से हो जाएगा, एडवांस मेरे से हो जाएगा। तो दोनों की क्लासेस जरूर देखते रहना, क्लास मिस नहीं करना है, ठीक है। और बाकी ये सारी चीजें कराऊंगा, लेकिन इसके लिए वादा आपसे ये चाहिए कि आप लोग भी इसको लाइक शेयर करेंगे। और देखो व्यूज बहुत मैटर करते हैं, अगर व्यूज ही नहीं आ रहे होते तो फिर हमारी भी, फिर हमें, हमें भी ये होता है कि यार कि बच्चे सीरियस नहीं है, ठीक है। और भी कई सारे फैक्टर्स होते हैं, व्यूज नहीं आते तो सबको लगता है कि यार ये तो काम का नहीं पढ़ा रहा, अच्छा नहीं पढ़ा रहा, इसलिए व्यूज नहीं आ रहे, तो रहने देते हैं, आगे हो सकता है साथ रहे ना रहे, थोड़े समय के बाद साथ दूर हो जाए, अलग अलग हो जाए, गायब ही हो जाए सब कहीं से, है ना। तो आप लोगों का सपोर्ट बहुत जरूरी होता है। आप लोग लाइक शेयर करने के साथ साथ कमेंट करके बताया करें, और अपने जितने भी दोस्त हैं, अपने जितने भी ग्रुप्स हैं उसमें शेयर जरूर करें यार इन क्लासेस को। शेयर करेंगे तो देखो मैं आपके लिए इतने ही जोश से, इतने ही जज्बे से, इतनी बेहतरीन क्लासेस डिटेल में, डिटेल वाला एनालिसिस लेकर के आता रहूंगा, मजा आएगा और आपको याद हो जाएगा, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें मैं कराऊंगा, लेकिन आपको शेयर करना पड़ेगा। आप लोग शेयर नहीं करते और कमेंट भी नहीं करते, आपका कमेंट भी बहुत कम आते हैं। कमेंट तो करा करो यार, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जब Unacademy का कोर्स लेना होता है तब हमारा कोड यूज नहीं करते, पता नहीं क्या। ये कोड यूज कर लो यार, इसका भी स्नेह की आवश्यकता है, सारे बेनिफिट मिलेंगे, एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा पर्सनल गाइडेंस का। कोड है एल वाई लाइव, जब भी ज्वाइन करें L Y live code apply करके ज्वाइन करें, एग्जाम पास होने तक गाइड करूंगा वन ऑन वन, ठीक है। और एंड तक साथ में रहूंगा आपके, एंड तक साथ देंगे जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता तब तक। तो चलिए अब आपसे हम मिलेंगे अगली क्लास में, अगले सेशन में, स्पेशल क्लास पे, अनअकैडमी के स्पेशल क्लास के प्लेटफॉर्म पर, जहां पर मैं टेस्ट करवा रहा हूं, उन टेस्ट में आ जाना सब लोग, ठीक है। डेली के चार टेस्ट रहेंगे। टेस्ट का टाइमिंग सुबह दस बजे, फिर दोपहर में एक बजे, फिर इवनिंग में सात बजे, फिर नाइट में दस बजे। दो दो घंटे के चार टेस्ट लूंगा, चार दिन तक लूंगा टेस्ट, सोलह टेस्ट होंगे, ठीक है। तो हाँ, सोलह या अठारह टेस्ट होंगे शायद, सॉरी सेवनटीन या एटीन टेस्ट होंगे, चार दिन में वो सारे टेस्ट मैं आपको करा दूंगा। पूरे polity के एमसीक्यूज बढ़िया तरीके से, एनसीईआरटी, laxmikant, डीडी बसु का मिक्सचर अच्छे से हो जाएगा। वो टेस्ट सीरीज में सब आ जाना, और वो टेस्ट सीरीज के जैसा ही चलेगा, प्रॉपर शांतिपूर्ण माहौल मिलेगा, कोई चिक चिक नहीं, कोई चिक जिक नहीं, क्वेश्चन भी खुद ही पढ़ना रहेगा। मैं आपको बस उसका एक्सप्लेनेशन दूंगा, पोल में आंसर दूंगा, ठीक है। चलो तो क्लास की बात तो हो गई, अब बाकी चीजें बात कर लेते हैं। और सुनाओ क्या हालचाल? बाकी हालचाल ठीक है, बढ़िया है? जिंदगी कैसी चल रही है आप लोगों की? सही है यहाँ पर? Thank you यार, जिसको भी क्लास अच्छी लगी, जिसने भी क्लास के लिए कमेंट किया, thank you. और जिंदगी में सब बढ़िया है, अच्छा है, क्या बात है। खाना पीना हुआ कि नहीं, कि रात में मेरे चक्कर में डिनर भी रहना छूट गया है? खाना पीना खाया कि नहीं? खाना खाते रहा करो, आपके पास तो ये स्वतंत्रता है कि आराम से बैठे बैठे खा के, खाते हुए भी क्लास देख सकते हो, सोते हुए भी, बैठते हुए भी, लेटते हुए भी, हर जगह से क्लास देख सकते हो। हम नहीं कर सकते यहाँ पर, है ना। हमने अगर कुछ खाते हुए अगर क्लास ले ली और कुछ खा लिया बीच में, अगले दिन क्लिप कट करके वायरल हो रही होगी और कह रहे होंगे ये अनअकैडमी का टीचर क्लास में खाते हुए पकड़ा गया, इसने किया है भारी जुर्म, क्लास में खाना खाया, है ना। <laughs> चलिए, तो ऐसे ही खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, मेहनत कीजिए, आगे बढ़िए, पॉजिटिव रहिए, सकारात्मक एनर्जी के साथ, सकारा-, सकारात्मक ऊर्जा के साथ आगे बढ़ते रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, हम आपके सफर में हमेशा साथ रहेंगे। आप लोगों ने हमें बनाया, मैं अपनी तरफ से पूरा एफर्ट डालूंगा, पूरी मेहनत आपके लिए करके जाएंगे। कोड याद रखिएगा एल वाई लाइव, इसको जरूर अप्लाई करना है, इसको भूलना नहीं है, ठीक है। ये आपकी सफलता का कोड है एल वाई लाइव।
L Y L I V E, इसको लगाइए, आपको डिस्काउंट और पर्सनल गाइडेंस सारी की सारी मिलेगी, ठीक है। चलिए तो आपसे अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए आप सबको शुभकामनाएं। लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए, कमेंट करके जरूर बताया करो मेरे दोस्त, कमेंट जरूर किया करो और अपने दोस्तों तक शेयर करो, जितना शेयर कर सकते हो करो, ताकि मैं और अच्छा कंटेंट लेकर के आ सकूं और एनर्जी के साथ। आपको इतनी एनर्जी से, इतने इंटरेस्टिंग वे में, इतनी एनर्जी लगा करके, जान लगा करके कोई नहीं पढ़ाएगा, सब निपटा जरूर देंगे, ये ऐसे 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 चलो बस, उससे एग्जाम नहीं निकलेगा। एग्जाम निकालने के लिए आपको बहुत डिटेल से चीजों को समझाने की जरूरत पड़ती है, एनर्जी लगाने की जरूरत पड़ती है, वो मैं करने के लिए तैयार होता हूं, लेकिन उसके लिए आप भी शेयर करें उसको यार, कम से कम शेयर तो हर जगह कर दें उसको, लाइक शेयर करें, कमेंट करें, ठीक है। चलिए आपसे मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत, let's crack it.